हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का TOPPERS Prime Channel में। इस वीडियो में आज हम पढ़ने वाले हैं IPC 1860। ठीक है, आईपीसी जो सेक्शंस होती हैं, जो धाराएं हैं, उनको पढ़ेंगे। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट धाराएं हैं, जो यूज़ होती हैं ज़्यादातर, उन धाराओं को हम पढ़ने वाले हैं। साथ ही हरियाणा के एग्जाम में जो पीछे धाराएं धाराएं पूछी गई थी पुलिस के एग्जाम में, वो भी देख लेंगे कि कौन कौन सी धारा जो थी पूछी गई थी। ओके, इसके अलावा अगर आप एचएससी के किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं, या ग्राम सचिव हो गया या फिर पटवारी है, पुलिस है, इनके लिए अगर आप मॉक टेस्ट खरीदना चाहते हैं तो परीक्षा ऐप पे खरीद सकते हैं। इन मॉक टेस्ट को खरीदने के लिए आप हमारा जो है TOPPERS50 कोड यूज़ कर सकते हैं। अगर कोड को यूज़ करेंगे तो आपको 50% का जो है ऑफ जो है मिल जाएगा। ओके, अगर लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप वीडियोस की पीडीएफ को लेना चाहती हैं तो हमारा एचएससी क्रैश कोर्स ले सकती हैं, जिसमें आपको पीडीएफ अवेलेबल करवाई जाएगी उन सभी वीडियोस की जो इसके अंडर, मतलब जो भी वीडियोस आई हैं एचएससी क्रैश कोर्स में, वो सभी और जो आगे आने वाली वीडियोस हैं उन सभी की पीडीएफ जो है दी जाएगी। ओके, तो लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। साथ ही अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। ओके, तो शुरुआत करते हैं, पढ़ते हैं कि Indian penal code 1860 क्या है। तो देखिए, आईपीसी में क्या गिवन है, definition and punishment of crimes. जो अपराध होती हैं उसकी डेफिनेशन और उसकी जो पनिशमेंट है उसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे एंड आएगा ऑफ की जगह, ठीक है, definition and punishment of crimes. Okay, ये चीजें जो है इसमें गिवन है। ओके, फिर पूछा जा सकता है कि उस वक्त जब ये आईपीसी आया तो गवर्नर जनरल कौन था, तो केनिंग था। ठीक है, या फिर ये पूछ सकते हैं कि आईपीसी 1860 में कितने चैप्टर्स हैं, तो 23 चैप्टर्स हैं, और सेक्शंस कितनी हैं, तो 511 सेक्शंस हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये याद रखिएगा। ठीक है, फिर आगे हम पढ़ेंगे आ, इसकी धाराएं कि आ, कितने अध्याय हैं, अध्याय कौन कौन से और किस अध्याय में क्या क्या चीज़ें बोली गई हैं। ओके, तो शुरू करते हैं। चलिए, सबसे पहले हम पढ़ते हैं अध्याय वन। अध्याय वन में क्या गिवन है, उद्देश्य का, यानी कि इसमें इंट्रोडक्शन जो है दिया गया है। ओके, तो देखिए सबसे पहले आती है धारा वन। इसमें दिया गया है संहिता का नाम और उसके प्रवर्तन का विस्तार, यानी कि इसमें यह बताया गया है कि इसका नाम जो है क्या है, Indian penal code के नाम से इसको जाना जाता है और ये पूरे भारत में जो है विस्तारित है, यानी कि ये पूरे भारत में लागू है ये धाराएं। ओके, तो ये आ, बताया गया है धारा वन में। ठीक है, नेक्स्ट सेक्शन पढ़ते हैं। धारा टू कहती है भारत के भीतर किए गए अपराधों का दंड। धारा टू कब अप्लाई होती है, जब कोई आ, मतलब आदमी भारत के अंदर जो है कोई अपराध जो है करता है, उस पर जो है धारा टू लगाई जाती है। Punishment of offences committed within India, यानी कि भारत के भीतर जो अपराध होगा उसके लिए धारा टू अप्लाई होगी। ठीक है, नेक्स्ट आता है धारा तीन।
धारा तीन क्या है? भारत से परे किए गए किंतु उसके भीतर विधि के अनुसार विचारणीय अपराधों का दंड। ओके, धारा टू क्या था? जो भारत के अंदर अपराध किया जाता है वो चीज। और धारा तीन क्या कहती है? भारत के अंदर रहकर आप कहीं और, भारत से बाहर जब कोई आ, आ, क्या कहते हैं अपराध करते हैं तो उसको यही मानकर जो आपको दंड दिया जाता है कि आपने वो अपराध जो है भारत के अंदर ही किया गया है। ओके, तो ये धारा तीन जो है कहती है। ठीक, चलिए अब बात करते हैं अध्याय टू की। अध्याय टू में क्या गिवन है? जनरल एक्सप्लेनेशन, यानी कि साधारण स्पष्टीकरण जो है इसमें दिया गया है। ठीक, इसमें देखिए इंपॉर्टेंट पढ़ते हैं। अध्याय वन में अगर मैं बात करूं तो धारा एक से लेकर पांच तक जो है धारा सॉरी उसमें उद्देशिका में आता है। साधारण स्पष्टीकरण धारा छह से लेकर I think बावन तक, बावन तक जो है अध्याय टू में आता है। ठीक है, धारा एट हम पढ़ रहे हैं। धारा एट क्या कहता है? लिंग, यानी कि जेंडर। जेंडर का मतलब क्या है? देखिए, पुल्लिंग वाचक शब्द जहां प्रयोग किए गए हैं वे हर व्यक्ति के बारे में लागू हैं। मतलब जहां पर भी पुल्लिंग वाचक शब्दों का यूज किया गया है वो चाहे नर हो या नारी हो, वो उन सभी पर लागू है। ठीक है, ये बताता है लिंग। अगला है धारा ट्वेल्व। अभी सिर्फ डेफिनेशन बताई गई है इसमें कि ये चीजें क्या होती हैं, सिर्फ इतना ही है। ओके, धारा नौ में अगर हम बात करेंगे तो धारा नौ में जो है वचन दिया गया है कि एक वचन बहुवचन, मतलब एक वचन जो है वो बहुवचन को भी दर्शाएगा और जो बहुवचन है वो एक वचन को दर्शाएगा, तो वो उसके बारे में है। ठीक है, धारा टू में पुरुष स्त्री क्या है, सॉरी धारा टेन, धारा टेन जो है ये पुरुष और स्त्री से रिलेटेड है। पुरुष जो है ये किसी भी आयु का जो नर होगा उसको दर्शाएगा और स्त्री किसी भी आयु की जो आ, नारी होगी उसका घोतक होगा। ओके, तो इसमें ये है, आ, इतना इंपॉर्टेंट नहीं था इसलिए मैंने इसमें नहीं लिखा। व्यक्ति की अगर हम बात करें, व्यक्ति जो है ये आता है धारा नंबर ग्यारह में। धारा नंबर ग्यारह में व्यक्ति क्या है कि व्यक्ति कोई भी कंपनी हो, निगम हो, ठीक है, निकाय हो, वो सब किसके अंतर्गत आएंगे? व्यक्ति के अंतर्गत आएंगे। सिर्फ इतना जो है बताया गया है। ओके, फिर देखिए जो इंपॉर्टेंट है वो है लोक, यानी कि पब्लिक। ठीक है, कोई भी जो समुदाय होता है वो किसके अंडर आएगा? पब्लिक, यानी कि लोक के अंदर आएगा। The word public include any class of the public और एनी कम्युनिटी, यानी कि किसी भी कम्युनिटी को आप क्या मानेंगे? लोक। ठीक है, चलिए आगे है सरकार का सेवक, धारा नंबर चौदह। धारा तेरह में क्या है? डेफिनेशन ऑफ क्वीन, क्वीन की डेफिनेशन जो है गिवन है धारा तेरह में। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, जो इंपॉर्टेंट है वो है धारा चौदह, यानी कि सरकार का सेवक, सर्वेंट ऑफ गवर्नमेंट। अब सरकार का सेवक कौन होगा? सरकार का सेवक वही होगा जो जिसे सरकार ने अपॉइंट किया होगा, जो सरकार के अंडर काम करता होगा। तो जो भी सरकारी कर्मचारी होते हैं वो सब किस में आ जाते हैं? सरकार के सेवक में आ जाते हैं। ओके, तो ये है सर्वेंट ऑफ गवर्नमेंट। ठीक है, जो भी ऑफिसर्स हैं, जो भी अपॉइंट किए गए हैं वो सब। चलिए आगे है धारा नंबर 21। धारा नंबर 21 में क्या है? धारा नंबर 21 में है लोक सेवक। लोक सेवक यानी कि जो पब्लिक के सर्वेंट हैं, ठीक है। लोक सेवक क्या? जो पब्लिक के सर्वेंट है, जो पब्लिक के लिए काम करते हैं, वो कौन कौन करता है? सेना, नौसेना या वायुसेना का जो भी ऑफिसर होगा वो किसके लिए काम करता है? पब्लिक के लिए काम करता है, जनता के लिए काम करता है, तो वो किस में आ जाएंगे? लोक सेवक में आ जाएंगे, ठीक है। न्यायाधीश हो गया, न्यायालय का हर ऑफिसर हो गया, वो सब किस में आएंगे? पब्लिक सर्वेंट में आएंगे, ठीक है। जो गवर्नमेंट के लिए काम करेगा वो सरकार का सेवक होगा और जो पब्लिक के लिए काम करेगा वो पब्लिक सर्वेंट होगा, ठीक है। चलिए अगला आता है धारा 22। धारा 22 में बताया गया है जंगम संपत्ति यानी कि मूवेबल प्रॉपर्टी। अब मूवेबल प्रॉपर्टी कौन सी होती है? मतलब जो स्थायी रूप से जकड़ी नहीं हुई है, जिसको यहां से वहां जो है आ, मतलब जो भी चीजें होती हैं जिसको यहां से वहां ले ले जाया जा सकता है वो चीजें, ओके। तो वो जंगम संपत्ति के बारे में बताया गया कि मूवेबल प्रॉपर्टी क्या होती है, ठीक। चलिए अगला है सदोष अभिलाभ यानी कि रॉन्गफुल गेन। इसमें क्या है? सदोष अभिलाभ में क्या आ जाएगा कि विधि के विरुद्ध जो साधन होते हैं उसका मतलब ऐसा लाभ उठाना जिसका वो हकदार नहीं है, उस लाभ को उठाना क्या कहला जाएगा? सदोष अभिलाभ यानी कि रॉन्गफुल गेन कहलाएगा। ओके, चलिए बेईमानी से यानी कि आ, कोई काम आ, जो है बेईमानी से अगर किया जाएगा, डिसऑनेस्टली से किया जाएगा, तो वो इसके अंडर आएगा, धारा 24 उस पर लगेगी। ओके, मतलब कोई भी अगर कोई बेईमानी से कोई काम करता है तो उसके ऊपर धारा 24 जो है लगाई जा सकती है। चलिए फिर आता है धारा 27, सेक्शन 27, पत्नी लिपिक या सेवक के कब्जे में संपत्ति। देखिए इसमें क्या होता है, मतलब अगर कोई अपराधी है, उसकी जो संपत्ति है अगर वो पत्नी, लिपिक या सेवक के कब्जे में है तो वो संपत्ति जो है उस अपराधी यानी कि उस आदमी के अंडर ही मानी जाएगी कि वो उसी की प्रॉपर्टी है। अगर उसकी आ, मतलब कोई भी आदमी है और अपराधी है वो और उसकी जो भी प्रॉपर्टी है वो उसकी पत्नी के, लिपिक के या सेवक के कब्जे में है तो वो उसी की प्रॉपर्टी जो है मानी जाएगी, ठीक है। चलिए धारा 29 में दिया गए हैं दस्तावेज यानी कि डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट में अब कुछ भी जो भी अक्षर लिखा होगा वो सब जो है किस में आएगा, मतलब जिसका हम यूज कर पाएंगे वो हम, हमारा किस में काउंट होगा, डॉक्यूमेंट में काउंट होगा, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट में हो जाएगा। चलिए ये था। अब है धारा 29 ए, इसमें आ जाते हैं इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख, जो इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड जो है जैसे पेन ड्राइव वगैरह में जो रिकॉर्ड रखते हैं ना वो आ जाएगा इसमें, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड।
ओके, चलिए धारा 31 बताती है विल, विल, जो वसीयत वगैरह होती है ना, जो वसीयती दस्तावेज होते हैं, ये उसके बारे में है धारा 31। ठीक, चलिए उसके बाद है धारा 34। धारा 34 क्या है? सामान्य आशय को अग्रसर करने में कई व्यक्तियों द्वारा किए गए कार्य, कार्य। देखिए किसी आशय को मतलब किसी काम को पूरा करने के लिए जब उसमें बहुत सारे व्यक्ति शामिल होते हैं तो वो सारे जो हैं उस अपराध के क्या माने जाएंगे? घोतक माने जाएंगे, यानी कि ये माना जाएगा कि वो अपराध जो है उन सभी ने किया है। ठीक है, ओके। चलिए धारा 39 है स्वेच्छा, यानी कि वॉलेंटरली, अपनी इच्छा से कोई अपराध जब किया जाएगा, ठीक है, मतलब किसी और के प्रेशर में ना आके खुद से जो अपराध किया जाएगा वो आता है धारा 39 में। ओके, धारा 40 जो है ये ऑफेंस यानी कि अपराध की परिभाषा बताती है कि कुछ अपराध जो है मतलब जो अलग अलग धाराएं हैं, जैसे धारा 64 है, 65 है, मतलब इनमें अपराध की कुछ डेफिनेशन अलग है, और धारा 141, 176, 77 इनमें जो है अपराध शब्द की का जो अर्थ है वो कुछ अलग तरीके से यूज हुआ है, तो वही इसमें बताया गया है। ओके, तो इसमें मेन मेन सिर्फ डेफिनेशंस बताई गई हैं। चलिए आगे बात करते हैं हम धारा नंबर 44। धारा नंबर 44 में बताया गया क्षति यानी कि इंजरी। ठीक है, इंजरी यानी कि किसी व्यक्ति के शरीर पर, मन पर या ख्याति या संपत्ति पर अवैध रूप से जो इंजरी यानी कि अवैध रूप से उसको जो क्षति पहुंचाई जाती है उसके बारे में इसमें बताया गया है। ओके, आगे है जलयान यानी कि वेसल। जलयान आप सबको पता है, आ, जलयान शब्द जो होता है वो आ, किसका घोतक है? जो मानव मानव द्वारा मतलब जल के द्वारा प्रवहन के लिए जो चीजें बनाई गई है, जलयान पता है ना क्या होता है, वही है ये। ठीक है, उसी के बारे में बताया गया है। ठीक है, फोर्टी नाइन, सॉरी, 51 में बताया गया शपथ। शपथ शपथ क्या है कि न्यायालय के सामने जो भी लोक सेवक वगैरह जो शपथ लेते हैं उससे से रिलेटेड है ये, शपथ के अंतर्गत आता है। जैसे वो आता है ना न्यायालय में गीता पर हाथ रखकर जो कसम खिलवाई जाती है उसी के अंडर आती है ये शपथ। ठीक है, वही है ये। चलिए धारा 52 है सद्भाव पूरक, मतलब अच्छी विश्वास से जो चीज की जाए, गुड फेथ से, वो आती है धारा 52 में। मतलब इसकी डेफिनेशन बताई गई है कि सद्भाव पूरक क्या है, आ, मतलब विश्वास से कोई चीज जो की जाती है वो चीज। ठीक, एक है संश्रय, आश्रय देना यानी कि हार्बर, किसी को आश्रय देना। तो ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इन सभी टर्म्स का ही आगे यूज होने वाला है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। दस्तावेज भी आएगा, इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख भी आएगा, ठीक है, और बार बार लोक सेवक भी आएगा, पब्लिक सर्वेंट भी बार बार टर्म यूज होगी इसमें। ठीक, इसके अलावा वॉलेंटरीली टर्म यूज होगी, ऑफेंस यूज होगा, इंजरी शब्द यूज होगा, ओथ का यूज होगा, गुड फेथ क्या है, हार्बर क्या है, इन इन इन्हीं सब चीजों का जो है आगे जो धाराएं आएंगी उन सब में यूज होने वाला है, इसीलिए इनके डेफिनेशन, इनके बारे में पता होना जरूरी था। ओके, अब चलते हैं हमारे मोस्ट इंपोर्टेंट वर्क जो है शुरू हो रहा है अभी, ठीक है। धारा तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, अध्याय तीन हम पढ़ रहे हैं। अध्याय तीन किसके बारे में है? दंडों के विषय में, यानी कि पनिशमेंट के बारे में इसमें गिवन है। ओके, चलिए सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं धारा तिरपन, यानी कि दंड। इसमें क्या बताया गया है कि अगर कोई अपराधी, मतलब कोई इंसान कोई अपराध करता है तो उस अपराधी को क्या-क्या सजा हो सकती है उसका प्रावधान है। देखिए क्या-क्या सजा हो सकती है, या तो उसको मृत्यु हो सकती है फर्स्ट नंबर पे, सेकंड पे आजीवन कारावास भी हो सकता है, ठीक है। फोर्थ है, सेकंड के साथ बाद सीधा फोर्थ, फोर्थ है, थर्ड को क्या कर दिया गया है सर, जो सुप्रीम कोर्ट है उसने उसे खत्म कर दिया है, ठीक है, उसे क्या कर दिया गया है, खत्म कर दिया गया है, तो ये याद रखिए। चलिए फोर्थ है कारावास। कारावास भी दो तरीके का हो सकता है, एक कठिन कारावास हो सकता है, ठीक है, और दूसरा सादा कारावास हो सकता है। पांचवा है संपत्ति का समपहरण, यानी कि अगर किस, कोई अपराध, किसी ने अपराध किया है तो उस अपराधी की जो संपत्ति है उसका अपने अंडर में ले सकती है सरकार। ओके, और उसके अलावा जुर्माना, ये भी सजा का मतलब प्रावधान है कि वो दंड किस उस आ, मतलब ये तो डिपेंड करता है ना कि उसने क्या अपराध किया है, तो उसके बेस पर उसको दंड जो है दिया जाता है। ओके, अगर उसने कोई छोटा अपराध किया तो उस पर सिर्फ जुर्माना लगा दिया। ओके, आ, या फिर आ, किसी ने उससे थोड़ा सा आ, ज्यादा अपराध किया तो उस पर कठिन कारावास लगा दिया, तो इस तरीके से तो वो डिपेंड करता है कि उसने अपराध क्या किया है, ये सजा के प्रावधान है कि ये ये सजा उसे हो सकती है। तो ये छह छह चीजें हैं इसमें, तीसरे को खत्म कर दिया गया है तो अभी सिर्फ पांच ही बची हैं। ओके, चलिए अब आती है धारा नंबर चौवन। धारा नंबर चौवन करती है मृत्यु दंडादेश का लघुकरण, यानी कि commutation of sentence of death. किसी को मृत्यु दंड दी गई है, ठीक है, तो जो भी आ, सरकार है उसको क्या कर सकती है, उस दंड को किसी अन्य सजा में बदल सकती है। जैसे अगर आपको आ, मतलब आ, किसी भी इंसान को मृत्यु दंड दिया गया है तो उसकी सजा को चेंज करके वो आजीवन कारावास या उम्र कैद की सजा में बदल सकती है, मीन्स उसको कम कर सकती है, उसका लघुकरण कर सकती है। किसी को 20 साल की सजा दी गई है आ, तो उसको उसको 15 का कर सकती है, तो इस तरीके से उसको कम कर सकती है सजा को, ये बताया गया है, ठीक है। किसी अन्य सजा में उसे चेंज किया जा सकता है धारा चौवन में। ओके, फिर है धारा तिरसठ, सिक्सटी थ्री, इसमें है जुर्माने की रकम, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या है कि कहीं पर भी ये नहीं दिया गया है कि इसके लिए इतना जुर्माना जो है लगेगा, ठीक है। वो न्यायाधीश पर डिपेंड करता है कि वो कितना जो है जुर्माना उस पर लगा लगाता है, मतलब जो भी फैसला सुनाता है वो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना जो है उसके ऊपर चार्ज जो है लगाएगा। कहीं पर अभी ऐसा नहीं दिया गया है कि आपको इतनी ही जुर्माना जो है लगाना है। ओके, तो वो अमाउंट ऑफ फाइन जो है दिया है, ठीक है, और उस पर जो भी जुर्माना लगाया जाएगा वो उसको देना होगा, ठीक। चलिए आगे है धारा 72, इसमें क्या है, कई अपराधों में से एक के दोषी व्यक्ति के लिए दंड, जबकि निर्णय में यह कथित है कि यह संदेह है कि वह किस अपराध का दोषी है। Punishment of person guilty of one of several offences, the judgment stating that it is doubtful of which. Okay, देखिए इसमें क्या कहा गया है कि मान लीजिए किसी ने बहुत सारे अपराध किए हैं, एक पर्सन है जिसने बहुत सारे अपराध किए हैं, ठीक है, लेकिन उसमें से एक दो का तो प्रूव हो गया कि हाँ उसने ये अपराध किया है, लेकिन कुछ में जो है क्या है, संदेह है कि उसने ये किया है या नहीं, तो उसको जो सजा होगी वो सबसे जो ज्यादा अपराध होगा उसके बेस पर उसे सजा नहीं होगी, ठीक है, जिसमें आ, सबसे कम उसे सजा हो सकती है उस बेस पर जो है, मतलब जो सबसे छोटा अपराध जो उसने किया होगा उस बेस पर उसको सजा दी जाएगी। तो वही है, कम दंड वाला जो अपराध होगा वो सजा उसे दी जाएगी, ठीक है। जिस अपराध को करने से उसे कम दंड मिलेगा वो सजा जो है उसको दी जाएगी, चाहे उसने फिर कितने भी जो है अपराध जो है क्यों ना किए हो, बड़े से बड़े, ठीक है, लेकिन अगर किसी में संदेह है तो कम वाले की सजा जो है उसको दी जाएगी, ठीक है। धारा तिहत्तर, एकांत प्रतिरोध यानी कि सॉलिटरी कंफाइनमेंट, इसमें क्या आता है, कठिन कारावास या कह सकते हैं ना काल कोठरी की सजा, ठीक है, अकेला जो है उसको रखा जाता है काल कोठरी में, तो ये धारा तिहत्तर में है। धारा चौहत्तर कहती है, इसकी अवधि बताती है कि जो ये कठिन कारावास होता है ये कि एक बार में चौदह दिन से अधिक नहीं होगा, यानी कि चौदह दिन से ज्यादा आप उसको उस काल कोठरी में या अकेले जो है नहीं रख सकते हैं, ये धारा चौहत्तर जो है बताती है, ठीक है। चलिए अब आता है अध्याय नंबर चार। अध्याय नंबर चार जो है ये बताता है, आ, एक मिनट, ओके, इसमें है जनरल एक्सपेक्टेशन, साधारण अपवाद। सबसे पहले आती है धारा 77, न्यायिक कार्य करते हुए न्यायाधीश का कार्य, एक्ट ऑफ जज व्हेन एक्टिंग जुडिशियली, यानी कि इसमें क्या कहता है कि न्यायाधीश जो होता है वो अपने स्वविवेक से यह निर्णय ले सकता है कि अपराध किस श्रेणी का है, ठीक है, यानी कि कोई बात अपराध नहीं है आ, या है, न्यायाधीश जो है उसमें मतलब अपनी शक्ति का प्रयोग जो है कर सकता है, ये इसमें कहा गया है, ठीक है। आगे है धारा बयासी, सात वर्ष से कम आयु का अगर कोई शिशु कोई काम करता है कुछ ऐसा, तो उसे हम अपराध की श्रेणी में नहीं रखेंगे, ठीक है। अगर वो सात वर्ष से कम का है और उसके द्वारा किया गया काम कभी भी अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा, मीन्स उसने अगर चोरी कर ली तो वो अपराध नहीं माना जाएगा, ठीक है, ऐसा इसमें कहा गया धारा बयासी में, ठीक है। फिर धारा आती है तिरासी। तिरासी कहती है कि सात वर्ष से ऊपर लेकिन बारह वर्ष से कम आयु के अपरिपक्व समझ के शिशु का कार्य, सात वर्ष से तो ऊपर है लेकिन बारह वर्ष से कम है, लेकिन समझ क्या है, अपरिपक्व है, इमेच्योर है। ओके, इमेच्योर अगर पर्सन है तो उसको भी अपराध नहीं माना जाएगा। ठीक है, एक धारा 84 है जो कहती है विकृत चित्त व्यक्ति का कार्य, यानी कि act of a person of unsound mind. ठीक है, कोई मानसिक बीमार है कोई व्यक्ति और अगर वो कुछ ऐसा अपराध कर देता है तो भी उसको अपराध नहीं माना जाएगा, वो उसे भी अपराध की श्रेणी में नहीं रखा जाएगा। ओके, तो धारा 84 ये कहती है। आगे है धारा 85, ऐसे व्यक्ति का कार्य जो अपनी इच्छा के विरुद्ध मता में होने के कारण निर्णय पर पहुंचने में असमर्थ है। तो इसमें भी यही बता रही कि कोई ये मतलब इसको भी अपराध नहीं माना जाएगा अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए नशे की हालत में, नशे की हालत में वो तब है जब उसे जानबूझकर जो है क्या दिया गया है, नशा दिया गया है, और उस नशे में अगर उससे कोई अपराध हो जाता है तो वह अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा, क्योंकि उसने वो अपने आप से नहीं किया है, उसे नशा दिया गया है, इस कारण जो है उसको उसने जो है वो अपराध किया है। तो ये धारा 85 जो है उस पर लगेगी। ओके, चलिए धारा 87 की बात करते हैं। सम्मति से किया गया कार्य जिससे मृत्यु या घोर उपअतिकारित करने का आशय न और उसकी संभाव्यता का ज्ञान हो, कोज डेथ और grievous hurt done by consent. इसमें क्या कहा गया देखिए, देखिए इसमें सिंपल सी बात की गई है कि मान लीजिए दो बंदे हैं और वो कोई किसी सहमति से कोई काम कर रहे हैं और उसमें एक बंदा इंजर्ड हो जाता है या फिर मर जाता है, तो उसका दोष उस दूसरे के ऊपर नहीं आएगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए दो बंदे हैं और वो पटाखे जो है दिवाली वाले दिन जला रहे हैं, ठीक है, उनमें से एक का हाथ इंजर्ड हो गया या किसी कारण से बम फूटने की वजह से उसकी मौत हो गई, तो उसका जो ब्लेम होगा वो दूसरे बंदे पर नहीं लगेगा। ठीक है, सिंपल सी बात इतनी है कि जब दो लोग किसी सहमति से कोई कार्य कर रहे हैं और एक उसमें इंजर्ड हो जाता है या हर्ट हो जाता है तो सेकंड पर उसका दोष नहीं आएगा। ठीक है, ये धारा 87 कहती है। चलिए धारा 88 की बात करते हैं। किसी व्यक्ति के फायदे के लिए सम्मति से सद्भाव पूर्वक किया गया कार्य जिससे मृत्यु कारित करने का आशय नहीं है। यह क्या है, फॉर एग्जाम्पल फायदे के लिए, ठीक है, एक डॉक्टर है पेशेंट के लिए कुछ काम करता है, जैसे ऑपरेशन है और आपको कह दे कि हाँ इसका ऑपरेशन होना जरूरी है, और उस ऑपरेशन के वक्त उस पेशेंट की क्या हो जाए, मृत्यु हो जाए, तो उसका ब्लेम कभी भी डॉक्टर के ऊपर नहीं आएगा। तो ऐसा इसमें प्रावधान दिया गया है। ठीक है, तो वही है कि अगर आप किसी व्यक्ति के फायदे के लिए कोई काम कर रहे हैं और अगर उसमें वो मृत्यु को प्राप्त हो जाता है तो वो अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा। ठीक है, चलिए, धारा 89 क्या कहती है? संरक्षक द्वारा या उसकी सम्मति से शिशु या उन्मुक्त व्यक्ति के फायदे के लिए सद्भाव पूर्वक किया गया कार्य है। ओके, चलिए, इसमें क्या है, छोटे बच्चे हैं, आ, उसके लिए अगर कोई काम, उसके जो भी माता पिता होते हैं उसकी भलाई के लिए कोई काम करते हैं और आ, मतलब उसमें अगर बच्चे को कुछ हो जाए तो वो भी अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा। ठीक है, यही बताया गया इसमें। चलिए अगला है धारा 90, सम्मति जिसके संबंध में यह ज्ञात हो कि वह भय या भ्रम के अधीन दी गई है। ओके, किसी चीज पर सम्मति यानी कि सहमति, आ, किसी से डरा धमका कर कोई चीज करवाना वो इसके अंदर आना, मतलब डरा कर किसी से सहमति लेना वो सहमति नहीं मानी जाएगी। मतलब आप डरा कर किसी से कोई गलत काम करवा लेंगे तो वो उस, मतलब वो उसका अपराधी नहीं माना जाएगा। ठीक है, कुछ इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। ओके, क्योंकि वो चीज उससे क्या करवाई गई है, डरा कर करवाई गई है, इसलिए। चलिए अब आती है धारा 96, प्राइवेट प्रतिरक्षा में की गई बातें, things done in private defence, मतलब वो चीजें जो सेल्फ डिफेंस के लिए की जाती हैं, अपनी जान बचाने के लिए जो चीजें की जाती हैं वो आती हैं इसमें। मतलब कोई बात भी जो है वो अपराध नहीं है जो किसके लिए की जाए, जो सेल्फ डिफेंस के लिए चीजें की जाती है वो कोई भी अपराध नहीं मानी जाएगी। ठीक है, फिर आती है धारा 97, ये है शरीर तथा संपत्ति की प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार, यानी कि अगर आप पे कोई अटैक कर रहा है या आपकी जो भी संपत्ति है उसको कोई हानि पहुंचा रहा है तो उसके लिए भी आप क्या कर सकते हैं, सेल्फ डिफेंस यूज कर सकते हैं, यानी कि उसकी रक्षा जो है आप कर सकते हैं। ठीक है, धारा 99 कहती है कार्य जिनके विरुद्ध प्राइवेट प्रतिरक्षा का कोई अधिकार नहीं है। मतलब कुछ काम, मतलब कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके पास ये आ, राइट नहीं है कि वो सेल्फ डिफेंस यूज कर सके। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने यहां पे लिखा, किसी ने अपराध किया है, अपराधी है वो, अगर पुलिस उसको मारना चाह रही है तब सेल्फ डिफेंस वो यूज नहीं कर सकता, वो सेल्फ डिफेंस नहीं माना जाएगा। ओके, तो वो इसमें दिया गया है कि कुछ कार्य ऐसे भी हैं जिनके विरुद्ध प्राइवेट प्रतिरक्षा का कोई अधिकार नहीं, यानी कि सेल्फ डिफेंस का कोई काम नहीं है उनके विरुद्ध। ओके, तो वो धारा 99 में बताया गया है। ठीक है, चलिए धारा 100 है, शरीर की प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार का विस्तार मृत्यु कारित करने पर कब होता है। ओके, चलिए अभी वो चीजें बताई गई हैं जिसमें अगर सेल्फ डिफेंस करते हुए अगर सामने वाला बंदा अगर मृत्यु को भी प्राप्त हो जाता है तो वो कौन कौन से अवसर होते हैं, यानी कि कौन कौन सी सिचुएशन होती है जब जहां पर अगर वो मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा तो भी उसको सेल्फ डिफेंस माना जाएगा। ठीक है, तो इसमें छह से सात जो हैं वो दिए गए हैं। फॉर फर्स्ट जैसे दिया गया है इसमें कि ऐसा हमला जो आपको घायल कर सके, ठीक है, मतलब जिसमें आप ऐसा, मतलब कोई आप पे ऐसा हमला करे कि आप मृत्यु को प्राप्त हो सके, तो ऑब्वियस आप उसमें क्या करेंगे, सेल्फ डिफेंस करेंगे। सेकंड कि ऐसा हमला जिससे आप बहुत ज्यादा इंजर्ड हो सके, वहां पर भी आप सेल्फ डिफेंस यूज कर सकते हैं। तीसरा, कोई आपके संग आ, मतलब रेप रेप वगैरह की अगर कोशिश करे तब सेल्फ डिफेंस यूज किया जा सकता है। फोर्थ जो है, प्रकृति के विरुद्ध अगर कुछ काम किया जाए आ, या हमला किया जाए तो वो हो जाएगा। अगर आपका कोई अपहरण कर रहा है फिफ्थ में आ, या व्यपहरण कर रहा है तो वहां पर आप सेल्फ डिफेंस यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ तरीके हैं कि जहां पर अगर आप सेल्फ डिफेंस करते हुए अगर सामने वाला बंदा मृत्यु को भी पारित सॉरी मृत्यु अगर उसकी मौत हो जाती है तो वो सेल्फ डिफेंस माना जाएगा। तो ये पांच छह सिचुएशन जो मैंने बताई है इसमें सेल्फ डिफेंस मानी जाएगी। लेकिन अब अगर आप जानबूझकर किसी को हर्ट कर रहे हैं तो वो तो सेल्फ डिफेंस नहीं होगी फिर। ओके, तो इन सिचुएशन में अगर आप यूज करते हैं, आ, हमला करते हैं उस पर वापस, तो वो सेल्फ डिफेंस माना जाएगा। चलिए अब आती है धारा नंबर 102, शरीर की प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार का प्रारंभ और बना रहना। तो इसमें यह बताया गया है कि आपकी जो सेल्फ डिफेंस है वो कहां से स्टार्ट होती है और कहां तक रहती है। ठीक है, जब तक वो स्टार्ट करता है आप पे हमला, वहां से आप सेल्फ डिफेंस शुरू करते हैं और लास्ट तक जो है वो बना रहता है। ठीक है, मतलब कब तक जो है ये अधिकार बना रहता है वो बताया गया है इसमें। ओके, चलिए अब आता है अध्याय 5, जिसमें बताया गया है दुष्प्रेरण के विषय में, यानी कि अबेटमेंट। अबेटमेंट के बारे में जो है इसमें बताया गया है। अबेटमेंट क्या होता है, दुष्प्रेरण क्या होता है, किसी को उकसाना, ठीक है, किसी को गलत काम के लिए उकसाना, ये होता है अबेटमेंट, दुष्प्रेरण। जैसे धारा 107 है, किसी बात का दुष्प्रेरण, abetment of a thing. Abetment of a thing यानी कि आप किसी बात को छुपा रहे हैं या किसी को उकसा रहे हैं गलत करने के लिए, वो बताया गया है। ओके, अब आता है 108 दुष्प्रेरक, अबेटर। अब अबेटर कौन होगा, जो किसी को गलत काम करने के लिए उकसाए। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लेते हैं, कोई बंदा है आर, इसकी हत्या करने के लिए एस को कौन उकसा रहा है, टी उकसा रहा है। ठीक है, लेकिन एस जो है ऐसा करने से मना कर देता है कि मैं आर को नहीं मारूंगा। ठीक है, तो यहां पर टी जो हो जाएगा वो क्या होगा, एस को, मतलब एस के लिए क्या होगा, दुष्प्रेरण का दोषी होगा। ठीक है, उन, उसको उकसाने का जो काम करेगा वो दुष्प्रेरक बन जाएगा। तो अब यहां पर कौन उकसा रहा था, टी उस, उकसा रहा था किसको, एस को, किस लिए, आर को मारने के लिए। ठीक है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, जो किसी को उकसाने का काम करेगा वो दुष्प्रेरक यानी कि अबेटर जो है कहलाएगा। ठीक है, चलिए अब आती है धारा नंबर 108 ए। ये मतलब बहुत सारी धाराएं ऐसी है ना जिसमें अमेंडमेंट भी हुए हैं, तो वही बताई गई हैं। चलिए धारा 108 ये कहती है कि भारत के बाहर के अपराधों का भारत में दुष्प्रेरण। इसमें क्या है, देखिए abetment in India of offences outside India. For example कोई इंसान है ए जो भारत में बी को, बी को जो कि क्या है, एक विदेशी पर्सन है, उसको हत्या करने के लिए जो उकसाएगा वो धारा लगेगी 108 ए। तो यही है, भारत में विदेशियों को गलत काम करने के लिए जो उकसाएगा वो, ठीक है, तो ये यहां पर जो उकसाएगा वो क्या बन जाएगा, दुष्प्रेरण का दोषी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आता है धारा नंबर 119। किसी ऐसे अपराध के किए जाने की परिकल्पना का लोक सेवक द्वारा छिपाया जाना जिसका निवारण करना उसका कर्तव्य है। Public servant concealing design to commit offence which it is his duty to prevent. ठीक है, कोई सर, सरकारी कर्मचारी है, उसे पता है कि ये अपराध हो रहा है, लेकिन फिर भी वो उसको क्या कर रहा है, छिपा रहा है। ठीक है, तो उस पर धारा 119 लग सकती है कि सरकारी कर्मचारी होते हुए किसी अपराधी के विषय में जानकारी छुपाना भी क्या है, एक अपराध माना जाएगा। ठीक है, और उसके लिए जुर्माना लग सकता है या उसको दंड दिया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोई एक पुलिस ऑफिसर है, उसको पता है लूट होने वाली है, लेकिन फिर भी वो इस बात को नहीं बताता है आगे जो भी ऑफिसर्स वगैरह हैं वो बड़े, या उस पर कोई कार्य, कार्यवाही नहीं करता और उसको छुपा लेता है उस बात को, तो वो धारा 119 के अंडर आएगा। ठीक है, क्योंकि उसने भी क्या किया उस अपराध में, उस अपराधी का साथ दे दिया उस बात को छुपाकर। ठीक, चलिए अब आता है अध्याय नंबर फाइव ए। फाइव ए में क्या है, देखिए फाइव ए में क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी यानी कि आपराधिक षड्यंत्र, दो धाराएं हैं इसमें बस, धारा 120 ए है और धारा 120 बी है। धारा 120 ए में क्या दी गई है, जो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी होती है, आपराधिक षड्यंत्र की जो है परिभाषा दी गई है कि आपराधिक षड्यंत्र क्या होता है कि जब दो या दो से अधिक व्यक्ति या तो कोई अवैध कार्य करे या कोई कार्य ऐसा करे जो कि अवैध नहीं है लेकिन अवैध तरीके से अगर उस काम को करेंगे तो वो आपराधिक षड्यंत्र में माना जाएगा। ठीक है, ठीक है, एक तो अवैध काम हो गया, ऑब्वियस है जब अवैध काम होगा तो वो तो होगा ही आपराधिक षड्यंत्र। सेकंड, एक ऐसा कार्य जो अवैध नहीं है लेकिन अवैध तरीके से किया जा रहा है, ठीक है, तो वो आपराधिक षड्यंत्र माना जाएगा। 120 बी में क्या कर दिया है, इस आपराधिक षड्यंत्र का दंड जो है दिया जाएगा कि मृत्यु होगी, आजीवन कारावास होगी या उससे कठिन कारावास होगा। ओके, तो वो डिपेंड करता है कि किस तरीके का षड्यंत्र जो था वो रचा गया है। तो ये उसका दंड भी जो है साथ साथ हमने पढ़ लिया है कि 120 ए में इसकी डेफिनेशन है, 120 बी में इसका दंड दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे आता है अध्याय सिक्स। अध्याय सिक्स कहता है राज्य के विरुद्ध, राज्य के विरुद्ध कोई जब अपराध होता है उसके बारे में, ऑफेंसेस अगेंस्ट द स्टेट, ये है अध्याय छह में, ठीक है। इसमें सबसे पहले आती है धारा नंबर 122। 122 क्या कहती है? भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध करने के आशय से आयुध आदि संग्रह करना, यानी कि इंडिया की जो गवर्नमेंट है उसके खिलाफ या तो भारत में रहकर या भारत के बाहर रहकर उस पर हमले की साजिश रचना, ठीक है, और उसके लिए क्या इकट्ठे करना, हथियार, वेपन्स जो हैं उनको इकट्ठे करना ताकि उस पर हमला किया जा सके, तो उस पर धारा 122 लग सकती है, ठीक है। फिर आता है धारा 124 ए, राज्यद्रोह, जो सरकार के प्रति घृणा या अवमान पैदा करे, यानी कि मान लीजिए आप सरकार के खिलाफ कुछ गलत बोल रहे हैं, ठीक है, आ, तो आप पर क्या लग सकता है, राज्यद्रोह का केस जो है चलाया जा सकता है धारा 124 ए के अंडर, तो ये उसी की बात कर रहे हैं। चलिए अब बात आती है धारा नंबर 128, लोक सेवक का स्वेच्छया राज कैदी या युद्ध कैदी को निकाल निकल भागने देना। अब लोक सेवक कौन थे? पब्लिक सर्वेंट। पब्लिक सर्वेंट कौन थे? जो पब्लिक की सेवा करते हैं, जैसे वायुसेना ऑफिसर हो गया, नौसेना हो गई, जो पब्लिक के लिए काम करती हैं, ठीक है, पुलिस हो गई, तो ये किसके काम करती है? पुलिस आ, मतलब पब्लिक के लिए काम करती है। अब वो किसी राज कैदी को या युद्ध कैदी को क्या करे, निकल भागने दे, इच्छा से, मतलब अपने आप से, किसी के उकसाने से नहीं, खुद से जो उसको निकल जाने दे, वो धारा 128 उस पर लगाई जा सकती है। किस पर? पब्लिक सर्वेंट पर, ठीक है। चलिए आगे आती है अध्याय सेवन। अध्याय सेवन में है सेना, नौसेना और वायुसेना से संबंधित अपराधों के विषय में, ठीक है। इसमें क्या है देखिए, धारा 136 है, इसमें एक ही धारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वैसे तो बहुत सारी है लेकिन इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो है सैनिक, नौसेना और वायुसेना से संबंधित अपराधों, सॉरी अभित्याजक को संश्रय देना। संश्रय हमने पढ़ा था क्या होता है, किसी को आश्रय देना, मतलब रहने के लिए जगह देना, ये मान लीजिए। तो देखिए मान लीजिए अभित्याजक में आ, आ, जैसे नौसेना होगी या वायुसेना होगी, अगर इसका कोई ऑफिसर कोई अपराध कर देता है, ठीक है, और उस ऑफिसर्स को कोई आश्रय दे तो वो भी क्या माना जाएगा, एक अपराध जो है माना जाएगा, ठीक है। और उस अपराधी को जो है दो वर्ष का कारावास और जुर्माने से जो है दंडित किया जा सकता है, या दोनों भी लगाए जा सकते हैं, ठीक है, जो उसे आश्रय देगा। लेकिन इसमें एक और चीज याद रखिए, अपवाद क्या है, ठीक है, अपवाद क्या है, जिस नौसेना ऑफिसर ने अपराध किया है या वायुसेना ऑफिसर ने अगर कोई अपराध किया है, अगर उसकी पत्नी उसको आश्रय देती है तो वो उसके अंडर नहीं आती, उसको फिर सजा नहीं होगी, यानी कि उसकी पत्नी उसको आश्रय दे सकती है, उसके लिए उसका कोई सजा नहीं है। लेकिन उसकी पत्नी के अलावा उसे कोई भी अगर आश्रय देगा उस पर उसको सजा जो है हो सकती है, ठीक है। ये है धारा 136, ठीक। चलिए अब बात आती है अध्याय नंबर आठ की। अध्याय आठ क्या कहता है? लोक प्रशांति के विरुद्ध अपराधों के विषय में, offences against the public tranquillity, यानी कि लोगों की शांति, राज्य में लोगों की शांति के विरुद्ध अगर कुछ हो रहा है अपराध तो उससे ये रिलेटेड है। सबसे पहले ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले है धारा 141, यानी कि विधि के विरुद्ध जमाव, यानी कि अनलॉफुल असेंबली, जहां पर भी पांच से अधिक व्यक्तियों का जमाव होगा जो कि रास्ता रोकने के लिए इकट्ठे होते हैं, यानी कि कुछ करने के लिए इकट्ठे होते हैं, उसे वो आती है धारा नंबर 141। जैसे कि आजकल आपको पता है किसान आंदोलन चल रहा है, किसान अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, ओके, आ, तो वो धारा 141 के अंडर आती है, क्योंकि वो पांच से ज्यादा हो गई हैं तो वो धारा 141 आ जाएगी, विधि विरुद्ध जमाव, ठीक है। चलिए अब आती है धारा नंबर 142, विधि विरुद्ध जमाव का सदस्य होना। अगर कोई अपनी इच्छा से शामिल हो रहा है उसमें, तो फिर उसके बाद जो भी हो होता है, मतलब उन मतलब जो भी उसमें शामिल होगा उस पर धारा 142 जो है लगाई जा सकती है। Okay, being member of unlawful assembly. धारा 143 कहती है दंड। जो भी कोई विधि विरुद्ध जमाव का सदस्य होगा उसे या तो कारावास हो सकती है या जुर्माना हो सकती है, ठीक है, मतलब उनको दंड दिया जा सकता है, लेकिन क्या या तो जुर्माना या छह माह की तक की उसके को कारावास हो सकती है, या फिर दोनों भी जो है उसको दिए जा सकते हैं दंड के रूप में, ठीक है, जो उसका सदस्य बनेगा उस विधि विरुद्ध जमाव का, ठीक। चलिए आगे है धारा 144, घातक आयुध से सज्जित होकर विधि विरुद्ध जमाव में सम्मिलित होना। मान लीजिए लोग इकट्ठा हो रहे हैं और वहां पर आप हथियार के साथ जो है इकट्ठा हो गए, ठीक है, तो आप पर धारा 144 लग, मतलब उस वक्त जो है धारा 144 जो है लग सकती है, ओके, यानी कि हथियार लेकर उसमें शामिल होना, ठीक। चलिए अब आती है धारा 145। धारा 145 है किसी विधि विरुद्ध जमाव में यह जानते हुए कि उसके बिखर जाने का समादेश दे दिया गया है, सम्मिलित होना या उसमें बने रहना, joining or continuing in unlawful assembly knowing it has been commanded to dispose, मतलब उसी जमाव में ये जानते हुए भी उसी में शामिल रहना कि आ, बिखर, मतलब उसको बिखर जाने का जो है आदेश दे दिया गया है और फिर भी जो है वो वहां पर है, तो धारा 145 उस पर लग सकती है, जिसके अंडर उसे दो वर्ष तक की सजा हो सकती है या जुर्माना भी जो है लिया जा सकता है, या फिर दोनों हो सकते हैं, ठीक है। धारा 146 कहती है बलवा करना, यानी कि बल और हिंसा का प्रयोग करना, ठीक है, बल और हिंसा का प्रयोग अगर किया जाएगा तो वहां पर हो जाएगी धारा 146। मीन्स जब भी विधि विरुद्ध जमाव जो चल रहा है ऊपर जो हमने पढ़ा, उसके किसी सदस्य द्वारा अगर बल या हिंसा का यूज किया जाएगा तब धारा 146 उस पर लग सकती है। ठीक है, धारा एक में अगर आप हिंसा और बल का यूज कर रहे हैं विधि विरुद्ध जमाव के अंदर, तो उसके अंदर उसको दंड दिया जा सकता है धारा एक के अंडर, बलवा करने के लिए दंड यानी कि पनिशमेंट फॉर राइटिंग। और इसमें कारावास का भी प्रावधान है, दो वर्ष तक सजा या फिर जुर्माना, मतलब ये दंड जो है दिया जाएगा। ठीक, फिर आती है धारा नंबर 148, घातक आयुध से सज्जित होकर बलवा करना, यानी कि वेपन्स के साथ बलवा करना, यानी कि फोर्स इस्तेमाल। मान लीजिए कोई पुलिस आपको रोकने आ रही है और आप हथियारों से लैस है और पुलिस को रोकने यानी कि पुलिस पर ये अपना फोर्स जो है अप्लाई कर रहे हैं, तो धारा 148 आप पर लग सकती है। चलिए, धारा एक सौ उनचास है, विधि विरुद्ध जमाव का हर सदस्य सामान्य उद्देश्य को अग्रसर करने में किए गए अपराध का दोषी होगा, यानी कि आ, आ, मतलब उस जमाव में जो भी व्यक्ति होगा और वहां पर कुछ भी अगर होगा तो हर एक व्यक्ति उस अपराध का दोषी माना जाएगा। ठीक है, every member of unlawful assembly guilty of offence committed in prosecution of common object. ठीक है, चाहे वो कोई भी उद्देश्य को अगर पूरा करने के लिए इकट्ठे हुए, जितने भी इकट्ठे होंगे वो हर एक उस अपराध का दोषी माना जाएगा। ओके, आती है आगे धारा नंबर 150, विधि विरुद्ध जमाव में सम्मिलित करने के लिए व्यक्तियों का भाड़े पर लेना या भाड़े पर लेने के प्रति मौनानुकूलता। ओके, मतलब जो जमाव या भीड़ जो इकट्ठा होती है वहां पर लोगों को पैसे देकर इकट्ठा करना, उसके लिए जो है धारा 150 है। ओके, मतलब आप ऐसा नहीं कर सकते कि भाड़े पे लाके आप उनको इकट्ठा करें, ऐसा कुछ दिया गया है इसमें। ओके, एक ओके, इसके अलावा अगर आपको वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए आप हमारा एचएससी क्रैश कोर्स ले सकते हैं, लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहाँ पर आपको जो है ये सारी जितनी भी वीडियोस आई हैं एचएससी क्रैश कोर्स के अंदर वो सारी जो है आपको उनकी पीडीएफ जो आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। ओके, चलिए, और इसके अलावा अगर वीडियो अच्छी लगे, धाराएं अगर याद हो जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ठीक, चलिए धारा एक सौ इक्यावन पढ़ते हैं। धारा एक सौ इक्यावन कहती है, पांच या अधिक व्यक्तियों के जमाव को बिखर जाने का समादेश दिए जाने के पश्चात उसमें जानते हुए सम्मिलित होना या बने रहना। पांच या पांच से ज्यादा व्यक्तियों का जो जमाव है और बिखर जाने का समादेश है और फिर भी उसमें सम्मिलित होना, बने रहना, तो उस पे धारा एक सौ इक्यावन लग सकती है।
धारा एक सौ बावन कहती है लोक सेवक जब बलवे इत्यादि को दबा रहा हो तब उस पर हमला करना या बाधित करना। मीन्स कोई पुलिस है, ऑफिसर, मतलब जो भी पब्लिक सर्वेंट है, आ, उस आ, जो भी हंगामा हुआ है, जो भी फोर्स या दंगे हो रहे हैं, उसको दबाने के लिए जब कोई पुलिस ऑफिसर आता है और आप आ, आ, सामने वाला उस पर अटैक कर देता है तो उस पर धारा एक सौ बावन लगाई जा सकती है। ओके, चलिए अब बात आती है धारा नंबर एक सौ तिरपन की। बलवा करने के आशय से स्वैरिता से प्रकोपन देना, want only giving provocation with intent to cause riot if rioting be committed if not committed। ये वही है इसमें आ, कि हिंसा करना, ठीक है, हिंसा करने से ये रिलेटेड है। 153 ए, इसमें क्या है, धर्म, मूल, वंश, भाषा, जन्म स्थान, निवास स्थान इत्यादि के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच शत्रुता का संपरिवर्तन और सौहार्द बने रहने पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले कार्य करना, यानी कि किसी को धर्म के नाम पर भड़काना, किसी को जन्म स्थान के नाम पर भड़काना, वो सब आ जाता है 153 ए में, ठीक है, कि यानी कि उस पर कौन सी धारा लग सकती है, एक सौ तिरपन ए लग सकती है, ठीक है। फिर आती है एक सौ तिरपन डबल ए, कोई जलूस है उसमें जानबूझकर हथियार लेके जाएं, ठीक है, या फिर सामूहिक प्रशिक्षण हो रहा है उसमें भाग लेना हो तो उसके लिए दिया गया है धारा एक सौ तिरपन डबल ए, ठीक है। आगे है धारा नंबर एक सौ चौवन, उस भूमि का स्वामी या अधिभोगी जिस पर विधि विरुद्ध जमाव किया गया हो। ओके, देखिए जिस भूमि पर जो है जमाव इकट्ठा हुआ है तो उस भूमि का जो स्वामी होगा उसकी परमिशन लेकर, या वो जानता है कि हाँ वो वहां पर इकट्ठा हुए हैं, तो उसके विरुद्ध भी, मतलब उसको भी उसमें शामिल माना जाएगा, उस पर भी जो है जुर्माना लग सकता है और एक हज़ार रुपये का जुर्माना उस पर लगता है धारा एक सौ चौवन के अंदर, जहां पर वो जमाव मतलब विधि विरुद्ध जमाव जो है किए गए हैं, ठीक है। धारा एक सौ पचपन क्या है, उस व्यक्ति का दायित्व जिसके फायदे के लिए बलवा किया जाता है। इसमें क्या कहता है, जहां पर आ, बंदे इकट्ठे हुए हैं, जिसकी जमीन पर इकट्ठे हुए हैं, जिस आ, जो भी उसका मालिक है, अगर वो काम उसके फायदे के लिए भी हो रहा है, मतलब जहां पर लोग इकट्ठे हुए हैं, ठीक है, और जो वो जिस जिस चीज के लिए वो इकट्ठे हुए हैं उसका फायदा उस जमीन के मालिक को भी अगर मिल रहा है तो वो भी उसके अंडर माना जाएगा, यानी कि वो भी उस अपराध में शामिल माना जाएगा कि हाँ भाई वो भी उस जमाव में शामिल है, तो उस पर भी धारा एक सौ पचपन लग सकती है, ठीक है। फिर धारा एक सौ सत्तावन, विधि विरुद्ध जमाव के लिए भाड़े पर लाए गए व्यक्तियों को संश्रय देना।
ये क्या था? भाड़े पर, पहले हमने पढ़ा था कि भाड़े पर अगर कोई व्यक्ति लेके आते हैं लोगों को तो उस पर यह धारा लग सकती है, लेकिन उन भाड़े पर लाए गए व्यक्तियों को आप आश्रय दे रहे हैं, रहने के लिए जगह दे रहे हैं, सहारा दे रहे हैं, तो वहां पर धारा एक सौ सत्तावन लग सकती है। ठीक है, फिर आती है धारा एक सौ उनसठ, दंगा यानी कि अफरे, दंगे करवाना, ये इसमें आ जाएगा। मीन्स जब दो या दो से अधिक व्यक्ति किसी पब्लिक प्लेस में लड़कर लोगों की शांति को भंग करते हैं, ठीक है, पब्लिक की जो शांति है उसको भंग करते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? उसको दंगा कहते हैं, एफरे कहते हैं। ठीक है, धारा एक सौ साठ कहती है दंगा करने के लिए दंड। अगर आप लोगों की शांति को भंग करेंगे तो आपको सजा तो होगी, सजा हो सकती है एक मास तक या जुर्माना हो सकता है एक सौ रुपये तक, या दोनों से भी दंडित किया जा सकता है। ठीक है, तो ये है धारा नंबर एक सौ साठ। अब आता है अध्याय नंबर नौ। अध्याय नंबर नौ है लोक सेवकों द्वारा या उनसे संबंधित अपराधों के विषय में, ऑफेंसेस बाय और रिलेटेड टू पब्लिक सर्वेंट। ठीक है, इसमें आती है सबसे पहले धारा एक सौ छियासठ। लोक सेवक जो किसी व्यक्ति को क्षतिकारित करने के आशय से विधि की अवज्ञा करता है, मतलब कोई पब्लिक सर्वेंट किसी पर्सन को इंजरी करने के लिए कोई काम करता है तो उस पर भी धारा लग सकती है एक सौ छियासठ। यानी कि मान लीजिए कोई पुलिस वाला है और वो किसी बंदे को जानबूझकर हर्ट कर रहा है, उसका कोई दोष ना होते हुए भी, तो उस पर भी धारा लग सकती है एक सौ छियासठ। ठीक है, एक सौ छियासठ जो है उस पर धारा लग सकती है। चलिए आगे है धारा एक सौ छियासठ ए, इसमें क्या है? कानून के तहत महीने दिशा अवहेलना लोक सेवक, यानी कि public servant disobeying direction under law, मतलब जो भी उसे आदेश मिले हैं अगर वो उनकी अवहेलना करता है, उनको नहीं मानता है पब्लिक सर्वेंट, तो उसमें भी सजा का प्रावधान है, उसे दो वर्ष तक की सजा हो सकती है। ठीक है, आगे है एक सौ छियासठ बी, अस्पताल द्वारा शिकार की गैर उपचार, मतलब हॉस्पिटल में अगर आ, कोई डॉक्टर सही से उपचार नहीं करता है, उसमें लापरवाही बरतता है, तो उसके लिए punishment for non treatment of victim, एक साल सजा या जुर्माना जो इसमें लग सकती है। धारा एक सौ सड़सठ क्या कहते हैं? लोक सेवक जो क्षतिकारित करने के आशय से अशुद्ध दस्तावेज रचता है, मतलब कोई पब्लिक सर्वेंट क्या इनकरेक्ट डॉक्यूमेंट बनाता है किसी को हानि पहुंचाने के लिए, उसके खिलाफ कुछ गलत करता है, तो उस पर धारा एक सौ सड़सठ लग सकती है। किस पर? लोक सेवक पर, यानी कि पब्लिक सर्वेंट पर। ओके, और ये उसको सजा हो सकती है तीन वर्ष और जुर्माना भी उस पर लग सकता है, या दोनों हो सकते हैं। आगे है धारा एक सौ अड़सठ, लोक सेवक जो विधि विरुद्ध रूप से व्यापार में लगता है। मान लीजिए आप पब्लिक सर्वेंट हैं, सरकारी मतलब पब्लिक के लिए काम कर रहे हैं, सरकार सरकारी कर्मचारी कह लीजिए, सरकारी कर्मचारी हैं, तो आप व्यापार में नहीं लग सकते हैं, ठीक है। और अगर आप अपना व्यापार खुद का करेंगे तो आपको क्या होगी, सजा जो है इसमें रखी गई है, एक वर्ष की सजा और जुर्माना, या फिर दोनों ही हो सकते हैं। तो लोक सेवक जो विधि विरुद्ध रूप से, से यानी कि जो विधि के नियम के विरुद्ध, कि आप जो है अगर आप सरकार पब्लिक सर्वेंट है तो आप खुद का व्यापार जो है नहीं कर सकते हैं, उसके लिए है ये, ठीक है। धारा एक सौ उनहत्तर कहती है लोक सेवक जो विधि विरुद्ध रूप से संपत्ति क्रय करता है या उसके लिए बोली लगाता है, मतलब जो कोई पब्लिक सर्वेंट नियम के विरुद्ध अगर जो प्रॉपर्टी है उसको खरीद रहा है या उसके लिए बोली लगा रहा है तो वो भी एक अपराध माना जाएगा। तो उसके लिए उस पब्लिक सर्वेंट को दो साल की सजा और जुर्माना हो सकती है, ठीक है। धारा एक सौ सत्तर कहती है लोक सेवक का प्रतिरूपण, यानी कि पर्सोनेटिंग ए पब्लिक सर्वेंट। इसमें क्या है, आ, मतलब कोई भी नकली ऑफिसर जो बन जाते हैं कि हाँ भाई मैं ये हूं मैं वो हूं, नकली ऑफिसर बन के जो आते हैं तो वो है। अगर कोई लोक सेवक का प्रतिरूपण करता है तो, तो उसमें सजा दो वर्ष है और जुर्माना भी लग सकता है। ओके, धारा एक सौ इकहत्तर कहती है कपटपूर्ण आशय से लोक सेवक के उपयोग की पोशाक पहनना या टोकन को धारण करना, ठीक है। यानी कि आप जो है आ, पब्लिक सर्वेंट की जो भी कार्ड वगैरह होते हैं या उसकी जो भी ड्रेस वगैरह होती है वो पहन ली। जैसे आप पुलिस नहीं है, आपने पुलिस की ड्रेस पहन ली, एक नकली जो है आपने आईडी कार्ड बनवा लिया कि हाँ भाई मैं पुलिस में हूँ, तो उस पर जो है धारा एक सौ इकहत्तर लग सकती है, ठीक है, वो आप नहीं कर सकते हैं, ठीक। चलिए अब आती है अध्याय नंबर नाइन ए। नाइन ए जो है ये निर्वाचन यानी कि चुनाव संबंधी जो अपराध होते हैं उससे रिलेटेड है। सबसे पहले आती है इसमें धारा 171 ए, अभ्यर्थी निर्वाचन अधिकार परिभाषित। इसमें क्या गया है कि अभ्यर्थी यानी कि कैंडिडेट कौन होता है और इलेक्टोरल राइट क्या है, इनकी डेफिनेशन जो है बताई गई है, ठीक है, इनकी डेफिनेशन जो है दी गई है। अब अभ्यर्थी कौन होता है, जो निर्वाचन के लिए अपना नाम देता है वही, और निर्वाचन अधिकार यानी कि मत लड़ने के क्या क्या अधिकार हैं वो है, उसकी डेफिनेशन दी गई है। तो ये 171 ए में हो जाएगी। 171 में है ब्राइबरी यानी कि रिश्वत, जो किसी, जो कोई मतलब किसी व्यक्ति को किसी उद्देश्य के लिए क्या देता है, रिश्वत देता है, तो उस पर धारा 171 भी जो है लग सकती है, ठीक है, यानी कि चुनाव में जो खरीदने की कोशिश की जाती है उस पे के ऊपर। 171 सी निर्वाचनों में असम्यक असर डालना, under influence at election, election में किसी को इन्फ्लुएंस करना कि आ, आपने मतलब आप इसको वोट दोगे तो ऐसा होगा, उसको दोगे तो ऐसा होगा, मतलब इन्फ्लुएंस जो आप नहीं कर सकते हैं। ओके, 171 डी निर्वाचनों में प्रतिरूपण, यानी कि आपने आ, देखा भी होगा आ, नकली वोटर्स जो, नकली वोटर जो होते हैं उसको बनाना, ठीक है, तो वो भी एक अपराध है, नकली वोट आप नहीं डाल सकते हैं, तो ये धारा 171 डी उस पर लग सकती है। 171 आई है निर्वाचन लेखा रखने में असमर्थता, यानी कि इसमें क्या है, मान लीजिए कोई आ, किसी की ड्यूटी है उसमें चुनाव में और आ, आप आ, उस काम को करने में अगर असफल होते हैं तो 171 आई आप पर लग सकती है, ठीक है। तो वो है ये निर्वाचन लेखा रखने में असफलता, उस रिकॉर्ड को रखने में अगर आप असफल है तो, उस काम को करने में अगर आप असफल है तो। ओके, चलिए जी आगे पढ़ते हैं हम अध्याय नंबर 10। अध्याय नंबर 10 क्या कहता है, लोक सेवकों के विधिपूर्ण प्राधिकार के अवमान, यानी कि contempt of lawful authority of public servant. Okay, चलिए, जब मतलब जो लोक सेवक हैं उन, उन वो जो भी आदेश वगैरह जो देते हैं उसका जो नहीं मानता है उसको, तो उसी से रिलेटेड है। धारा 172 कहती है समनों की तामील या अन्य कार्रवाई से बचने के लिए फरार होना, यानी कि कोई लोक सेवक अगर आपको आ, समन भेज रहा है आ, जो, जो कि उसके पास अधिकार है उससे आप फरार हो जाते हैं तो उस पर धारा 172 लगाई जा सकती है। ओके, धारा 174 है कि लोक सेवक का आदेश न मानकर गैर हाजिर होना, ठीक है, मतलब लोक सेवक ने आपको कोई समन भेजा या आदेश भेजा, सूचना भेजी, मतलब जो लोक सेवक का अधिकार है कि वो ये कर सकता है और आप वहाँ पर एब्सेंट हो जाएं, प्रेजेंट ना हो, तो उस पर धारा 174 लग सकती है। धारा 177 है मिथ्या इत्तला देना, यानी कि फर्निशिंग फॉल्स इंफॉर्मेशन, लोक सेवक को कोई गलत इंफॉर्मेशन देना या झूठी इंफॉर्मेशन देना, तो उस पर भी जो है धारा कौन सी लग सकती है, 177। ठीक है, एक सौ उनासी है प्रश्न करने के लिए प्राधिकृत लोक सेवक या उत्तर देने से इनकार करना, Refusing to answer public servant authorised to question, मतलब लोक सेवक कोई जो आपसे आ, प्रश्न कर रहा है और आप उसका आंसर नहीं दे रहे हैं तो वो उस पर धारा एक सौ उनासी लग सकती है, वन सेवेंटी नाइन। धारा एटी कहती है कंपनी कथन पर हस्ताक्षर करने से, मतलब कोई गवाही है और उस पर जो है हस्ताक्षर करने से आप मना कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड है ये धारा एक सौ अस्सी। ठीक है, आगे है धारा एक सौ बयासी, इस आशय से मिथ्या इत्तला देना कि लोक सेवक आ, अपनी विधि पूर्ण शक्ति का उपयोग दूसरे व्यक्ति को क्षति करने के लिए करे, यानी कि आप उसको एक झूठी इंफॉर्मेशन दे रहे हो लोक सेवक को कि भाई इसने ऐसा काम कर दिया है, बट जबकि उसने ऐसा नहीं किया है और आपको ये चीज़ पता है, आपने उसे गलत इंफॉर्मेशन दी है और उसके बाद जो एक्शन लोक सेवक का होगा उससे उसको इंजरी हो सकती है या वो हर्ट हो सकता है, तो उस बंदे पर जिसने फॉल्स इंफॉर्मेशन दी है धारा एक सौ बयासी लग सकती है। ओके, धारा एक सौ चौरासी, लोक सेवक के प्राधिकार द्वारा विक्रय के लिए प्रस्तावित की गई संपत्ति के विक्रय में बाधा उपस्थित करना, यानी कि विक्रय के लिए कोई मतलब जो सरकारी जमीन होती है उसकी को बेचने के रास्ते में बाधा रुकावट डाले अगर कोई, तो उस पर धारा एक सौ चौरासी लग सकती है। ओके, आगे धारा एक सौ छियासी, लोक सेवक के लोक कृत्यों के निर्वहन में बाधा डालना। ठीक है, मान लीजिए पुलिस कोई काम कर रही है और आके कोई बंदा बीच में टांग अड़ाने लगे तो उस पर वो धारा एक सौ छियासी लगा सकते हैं, क्योंकि वो अपना काम कर रही थी लेकिन उस बंदे ने आकर उसे रोका, ठीक, तो उस पर धारा एक सौ छियासी। धारा एक सौ नवासी कहती है लोक सेवक को क्षति करने की धम, धमकी, जो पब्लिक सर्वेंट है उसको कोई बंदा हार्म करने की धमकी देता है तो उस पर धारा एक सौ नवासी लग सकती है। ओके, चलिए अब आता है अध्याय नंबर ग्यारह। अध्याय ग्यारह ग्यारह में देखिए क्या कहा गया है, मिथ्या साक्ष्य और लोक न्याय के विरुद्ध अपराध। ठीक है, मीन्स कोई अगर फॉल्स एविडेंस देता है या पब्लिक जस्टिस के अगेंस्ट अपराध करता है तो उस पर कौन कौन सी धाराएं जो हैं लग सकती हैं वो बताया गया है। ठीक है, सबसे पहले देखिए धारा एक सौ इक्यानवे बटे एक सौ तिरानवे, एक सौ इक्यानवे जो भी इस तरीके का मिलेगा आपको बाय में, उसमें क्या होगा, एक में जो है वो अपराध कर रहा है तो दूसरे में उसकी पनिशमेंट जो है दी जाती है। ओके, चलिए धारा एक सौ इक्यानवे क्या है, मिथ्या साक्ष्य देना, यानी कि गिविंग फॉल्स एविडेंस, नकली जो सबूत होते हैं वो देना। ओके, अगर वो दे रहा है तो उस पर मिथ्या वन धारा एक सौ इक्यानवे लग सकती है। और एक सौ तिरानवे में क्या है, पनिशमेंट फॉर फॉल्स एविडेंस, मिथ्या साक्ष्य के लिए क्या है, दंड का प्रावधान किया गया है। ओके, देखिए एक सौ इक्यानवे में है मिथ्या साक्ष्य देना, और दूसरे अगर हम देखें एक सौ बानवे, इसमें क्या है, मिथ्या साक्ष्य गढ़ना। ठीक है, मतलब फॉल्स एविडेंस को फैब्रिकेट करना कह सकते हैं आप। ओके, चलिए आगे है धारा एक सौ धारा एक सौ पचानवे क्या है? आजीवन कारावास या कारावास से दंडनीय अपराध के लिए दोष सिद्धि कराने के आशय से मिथ्या साक्ष्य देना। ठीक है, मतलब किसी को आजीवन कारावास या आ, मतलब आजीवन कारावास को दोष सिद्ध करने के लिए कि मतलब उसने ऐसा अपराध किया है, एस, इस तरीके के फॉल्स एविडेंस देना देते हैं अगर आप, तो धारा एक सौ पचानवे लग सकती है। ठीक है, गिविंग और fabricating false evidence with intent to procure conviction of offences punishable with imprisonment for life or imprisonment. Okay, एक सौ छियानवे है उस साक्ष्य को काम में लाना जिसका मिथ्या होना ज्ञात है। मतलब आ, उन एविडेंस को यूज करना जिसका हमें पता है कि हाँ भाई वो नकली हैं, फॉल्स हैं, बट फिर भी उन्हें यूज कर रहे हैं, तो उस पर धारा एक सौ छियानवे। ओके, धारा एक सौ सत्तानवे है मिथ्या प्रमाण पत्र जारी करना या हस्ताक्षरित करना, इश्यूइंग और साइनिंग फॉल्स सर्टिफिकेट, गलत सर्टिफिकेट या तो जारी करना, उस पर हस्ताक्षर करना, ये भी क्या है, एक अपराध है और जो आता है धारा एक सौ सत्तानवे के अंदर। ओके, आगे है धारा 198, प्रमाण पत्र को जिसका मिथ्या होना ज्ञात है और सच्चे के रूप में काम मिला। देखिए धारा एक सौ सत्तानवे कहती है उनको जारी करना या उन पर हस्ताक्षर करना, फिर उस मिथ्या प्रमाण पत्र को जानते बूझते सच्चे के रूप में यूज करना, काम में लाना, तो उस पर धारा एक सौ अट्ठानवे, using as true certificate known to be false. ठीक है, उसके बाद आती है धारा 201। 201 क्या कहती है, देखिए, अपराध के साक्ष्य का विलोपन या अपराधित को प्रतिच्छादित करने के लिए मिथ्या इत्तला देना। मीन्स जो भी अपराध हुआ है उसके भी जो भी एविडेंस है, जो भी सबूत है, उनको क्या कर देना, छुपा देना, और अपराधी को छुपाने के लिए क्या देना, गलत इंफॉर्मेशन देना। ठीक है, causing disappearance of evidence of offences और giving false information to screen offender. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल दो बंदे हैं, उनमें से एक मान लीजिए ए और बी दो बंदे हैं, बी ने किसी को मार दिया, ठीक है, और ए उसकी हेल्प कर रहा है उस आ, उसके मृत शरीर को छुपाने में, ठीक है, तो उसमें दोनों ही जो होंगे दोषी होंगे, ए भी और बी भी। अब जिसने अपराध किया है वो तो है ही, लेकिन जो उसको छुपाने की कोशिश कर रहा है वो भी उसके साथ अपराधी कहलाएगा और उस पर लग सकती है धारा 201। ठीक है, कारावास भी हो सकता है सात वर्ष का और जुर्माना भी जो है लग सकता है।
अगला है धारा 204। 204 क्या है, देखिए, साक्ष्य के रूप में किसी दस्तावेज या इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख का पेश किया जाना निवारित करने के लिए उसको नष्ट करना। धारा 204 में क्या है कि कोई एविडेंस जो है पेश करना है, ठीक है। अब वो इलेक्ट्रॉनिक भी हो सकता है, मीन्स पेन ड्राइव वगैरह में हो, ओके, और वैसा भी हो सकता है। उसको पेश किए जाने से, ताकि वो पेश ना हो उससे पहले ही उसको नष्ट कर देना, ठीक है, जो ऐसा करता है उस पर धारा 204, ठीक है। डिस्ट्रक्शन ऑफ डॉक्यूमेंट और इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड टू प्रिवेंट इट्स, एक मिनट, हाँ, प्रोडक्शन एज एविडेंस, ठीक है। आगे है धारा 209, बेईमानी से न्यायालय में मिथ्या दावा करना, Dishonestly making false claim in court, मतलब न्यायालय में बेईमानी से आ, गलत दावा करना, वही हो जाएगा इसमें, और इसमें 2 वर्ष तक की सजा हो सकती है और जुर्माना हो सकता है। आगे है 212, अपराधी को संश्रय देना, संश्रय यानी कि आश्रय देना, हार्बरिंग ऑफेंडर, ठीक है, मतलब कोई अपराध हो चुका है और कोई जिसको वो जानता है, जिस पे वो विश्वास करता है, वो उसको जो है छुपा ले, तो साथ में वो भी अपराधी हो जाएगा, तो अपराधी को संश्रय देना धारा 212 में है, ठीक। अगला है धारा 216, लुटेरे, लुटेरों या डाकुओं को संश्रय देने के लिए शास्ति। ये लुटेरे हैं या डाकू हैं, अगर उनको आप आश्रय दे रहे हैं तो वो भी दंडनीय, मतलब उसके लिए भी अपराध हो सकता है, ठीक है, आजीवन कारावास हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि कौन डाकू है, ओके। तो 216 ए में ये बताया गया है। आगे है धारा 219। 219 क्या कहती है, न्यायिक कार्यवाही में विधि के प्रतिकूल रिपोर्ट आदि का लोक सेवक द्वारा धृष्टतापूर्वक किया जाना। इसमें क्या है, आ, मतलब कोई लोक सेवक है और न्यायिक कार्यवाही में वो जो कोई रिपोर्ट हुई या कोई आदेश हुआ उसको गलत प्रस्तुत करता है, ठीक है, धृष्टतापूर्वक, या मीन्स कोई आ, सही रिपोर्ट है उसको चेंज कर देता है, गलत रख देता है उसकी जगह न्यायिक कार्यवाही में, तो वहाँ पर वो दोषी होगा और उस पर धारा 219 लग सकती है, जिसकी कारावास हो सकती है 7 वर्ष तक की और जुर्माना लग सकता है, और या फिर दोनों से ही उसको दंडित किया जा सकता है लोक सेवक को, ठीक है। आगे है धारा 228 ए। धारा 228 ए क्या कहती है, कतिपय अपराधों आदि से पीड़ित व्यक्ति की पहचान का प्रकटीकरण, disclosure of identity of the victim of certain offences etcetera. अब इसमें क्या है, 228 ए क्या कहती है, मान लीजिए कुछ अपराध ऐसे होते हैं जहां पे आप पीड़ित व्यक्ति की पहचान को उजागर नहीं कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन अगर आपने वो कर दिया है तो वो गलत है, तो उस पर धारा 228 ए लग सकती है, तो ये उससे रिलेटेड है, ठीक है।
चलिए आगे है धारा दो सौ उनतीस ए, दो सौ उनतीस ए, जमानत या बंद पत्र पर छोड़े गए व्यक्ति द्वारा न्यायालय में हाजिर होने में असफलता। ठीक है, अब आपको पता है किसी ने कोई अपराध किया है तो वो जमानत पर तो आता ही आते हैं। ठीक है, जमानत पर आने के बाद कुछ होता होगा कि उसे न्यायालय में हाजिर होना होता है, ठीक है, बट वो नहीं होता है तो तब उस पर दो सौ उनतीस धारा लग सकती है। ठीक है, चलिए अब आता है अध्याय नंबर बारह। इसमें आते हैं सिक्के और सरकारी स्टाम्पों से संबंधित अपराध, offences relating to coin and government stamp. ठीक है, धारा दो सौ इकतीस है सिक्के का कूटकरण यानी कि काउंटरफीटिंग कॉइन। सिक्के का कूटकरण, देखिए दो सौ तीस जो है इसमें धारा दो सौ तीस से शुरू होता है, उसमें क्या दिया गया है, सिक्के की परिभाषा दी गई है। ठीक है, सिक्का क्या है, सिक्का क्या है, आ, मतलब धन के रूप में होता है जो हम डेली उपयोग में लेके आते हैं। ओके, और फिर भारतीय सिक्के के बारे में बताया गया है। ठीक है, तो उसमें सिर्फ डेफिनेशन है। अब बात आती है सिक्के का कूटकरण। सिक्के का कूटकरण यानी कि जो नकली सिक्के बनाते हैं उन पर धारा दो सौ इकतीस लग सकती है। धारा दो सौ चालीस कहती है उस भारतीय सिक्के का परिधान करना जिसका कूटकृत होना कब्जे में आने के समय ज्ञात था। मतलब delivery of Indian coin possessed with knowledge that it is counterfeit. आपको पता है नकली नोट है लेकिन फिर भी आप उसको यूज कर रहे हैं जानबूझकर, पता होते हुए कि वो नकली नोट है फिर भी उसको यूज कर रहे हैं, तो उस पर धारा दो सौ चालीस लगेगी। ठीक है, चलिए आगे देखिए, आगे है धारा दो सौ पचपन सरकारी स्टाम्प का कूटकरण, यानी कि अब वहां पर था सिक्के का, यहां पर सरकारी स्टाम्प, नकली स्टाम्प भी बनवाई जाती है तो वो धारा दो सौ पचपन उसमें लग सकती है। ठीक है, अब है नकली स्टाम्प बनाकर बेचना, sale of counterfeit government stamp, कूटकृत सरकारी स्टाम्प का विक्रय, ये धारा दो सौ अट्ठावन उस पर लग सकती है। ठीक है, तो ये याद रखिए चारों के चारों। अब आता है अध्याय नंबर तेरह। अध्याय तेरह कहता है बांटों और मापों से संबंधित अपराध। जो तोलने में जो दुकानदार वगैरह होते हैं, जो तोलने में आ, मतलब सही से नहीं तोलते हैं, उसमें कुछ कमी रखते हैं, उससे संबंधित जो अपराध होते हैं। इसमें सबसे पहले आती है धारा दो सौ चौंसठ, तोलने के लिए खोटे उपकरणों का कपट पूर्वक उपयोग। ठीक है, मतलब जो कोई भी तोलने के लिए आ, ऐसे उपकरण का यूज़ करेगा जिसका उसे पता है कि भाई हाँ भाई ये सही नहीं है, ओके, उस पर जो है धारा दो सौ चौंसठ लग सकती है, जिसके तहत उसे एक वर्ष तक की जो है सज़ा हो सकती है या जुर्माना हो सकता है या फिर दोनों से उसको दंडित किया जा सकता है। ठीक है, धारा दो सौ पैंसठ कहती है खोटे बाट या माप का कपटपूर्वक उपयोग। खोटे बाट या माप मतलब माप सही से नहीं कर रहे हैं या खोटे बाट यूज़ कर रहे हैं, उनका मतलब कपटपूर्वक अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उस पर धारा दो सौ पैंसठ जो है लग सकती है। ठीक है, ये था अध्याय तेरह में मेन जो थी, इसमें दो ही धारा थी वो हमने पढ़ ली है। ठीक है, आ, दो और होती है इसमें, वो भी बता देती हूँ मैं, दो सौ छियासठ और दो सौ सड़सठ भी होती है। दो सौ छियासठ में क्या है, खोटे बाट या माप को अपने कब्जे में रखना। ठीक है, और दो सौ सड़सठ में खोटे बाट या माप को जो है क्या करना, बनाना या फिर उसको बेचना हो जाएगा। तो मेन इसमें दो हैं, ये याद रखिए। चलिए अब आता है अध्याय नंबर चौदह। इसमें क्या है, लोक स्वास्थ्य, क्षेम, सुविधा, शिष्टता और सदाचार पर प्रभाव डालने वाले अपराध, ऑफेंसेस अफेक्टिंग द, मतलब वो अपराध जो कि पब्लिक की हेल्थ को अफेक्ट करें, उसकी सेफ्टी को अफेक्ट करें, कन्वीनियंस, डिसेंसी एंड मोरल्स को अफेक्ट करें, वो अपराध किस मतलब कौन से होते हैं और कौन सी धारा उन पर लग सकती है। ओके, सबसे पहले है नो लोक न्यूसेंस, पब्लिक न्यूसेंस, कुछ ऐसा जिससे आसपास के लोगों को खतरा हो। ठीक, फॉर एग्जांपल जैसे आ, आ, नकली दवाइयाँ बना रहे हैं, ऑब्वियस है उसको आसपास आ, के लोगों को खतरा होगा। ठीक है, तो कुछ इस तरीके का जो कोई अपराध करता है जिससे ये पता है कि हाँ भाई आ, अगर आप ये काम कर रहे हो तो इससे जो आसपास की पब्लिक है उसको हानि पहुंच सकती है, वो हार्म हो सकते हैं, तो उस पर धारा दो सौ अड़सठ लग सकती है। ठीक है, फिर आती है धारा दो सौ उनहत्तर, उपेक्षापूर्ण कार्य जिससे जीवन के लिए संकटपूर्ण रोग का संक्रमण फैलना सम, संभाव्य है। संक्रम संक्रमण फैलना मतलब कोई ऐसा काम आ, करना जिससे आपको पता है कि वो फैल सकता है संकटपूर्ण रोग, और फिर भी आप वैसा कर रहे हैं तो उसके लिए धारा दो सौ उनहत्तर। ठीक है, छः मास तक की इसमें सजा हो सकती है और जुर्माना अलग से हो सकता है। धारा दो सौ इकहत्तर कहती है क्वारंटीन के नियम की अवज्ञा, disobedience to quarantine rule. Quarantine rule क्या होता है कि मतलब अभी आप जैसे आपको पता है कोरोना हुआ तो क्वारंटीन के रूल को जो मतलब क्वारंटीन पीरियड रखा गया था ना, अगर उस रूल को अगर कोई फॉलो नहीं करता है तो उस पर धारा दो सौ इकहत्तर लग सकती है, ये उससे रिलेटेड है। ओके, मतलब कोई रूल पास करना और उसको ना मानना धारा 271 में आ जाएगा। आगे धारा 272, विक्रय के लिए आश्रित खाद्य या पेय का अपमिश्रण, अडल्ट्रेशन फूड और ड्रिंक इंटेंडेड फॉर सेल। मतलब आप बेचने के लिए आप क्या कर रहे हो, खाने पीने की चीज़ों में मिलावट कर रहे हो, ठीक है, तो उस पर धारा 272, ठीक है। अब 273 कहती है कि मिलावट तो हो चुकी है, अब उस मिलावटी खाद्य पदार्थों को आप क्या कर रहे हो, बेच रहे हो, मिलावटी खाद्य पदार्थों को बेच रही हो तो धारा 273 लगेगी, ठीक है, sale of noxious food for drink. 275 है अपमिश्रित औषधियों का विक्रय, यानी कि जो मेडिसिन होती हैं, मिलावटी जो दवाइयां होती हैं उनका विक्रय जो होता है किसमें होता है, मतलब उनको बेचना 275 में। 274 क्या है, दवाइयों में मिलावट करना। 274 इससे पहले क्या है, दवाइयों में मिलावट करना, और 275 में अगर आप उन मिलावटी दवाइयों को बेच रही हैं तो धारा 275 लगेगी। ओके, चलिए अगला है धारा 277, इसमें क्या है, लोक जल स्रोत या जलाशय का जल कलुषित करना, ठीक है, मतलब फॉर एग्जांपल कोई तालाब है आ, जिसका पानी आ, लोग पीने के लिए यूज़ कर रहे हैं और उसमें आप जानबूझकर कुछ ऐसा डालें कि वो पानी ख़राब हो जाए आ, या उसमें जहर वगैरह डालें आ, कि लोगों को वो हार्म करे, तो उसके लिए धारा 277, यानी कि पीने के पानी को अगर आप ख़राब करने की कोशिश करते हैं तो आपको आ, 3 मास तक की कारावास जो है इसमें हो सकती है। ओके, अगर वो मामू आ, मतलब कम है अपराध, मतलब कुछ मिला दिया सिर्फ उस पानी को गंदा करने के लिए, ठीक है, तो उस पर धारा 277। ठीक, चलिए अब आती है धारा 279 और इसी के रिगार्डिंग साथ में 336, 37, 38। इस बार जो है इसमें क्या है, सज़ा नहीं है, लेकिन जिस पर 279 लग रही है उस पर 336 भी लग सकती है, 37 भी और 38 भी, मतलब चारों जो है ये साथ में लग सकती है। क्या है, 279 कहती है लोक मार्ग पर उतावलेपन से वाहन चलाना या हाँकना, मतलब रैश ड्राइविंग करना, ठीक है, आ, मतलब पब्लिक वे पर रैश ड्राइविंग करना आ, करते हैं और इसकी शिकायत होती है तो धारा 279 आप पर लग सकती है। 336 क्यों लग सकती है, कार्य जिससे दूसरों का जीवन या व्यक्तिक से संकटापन्न हो। ऑब्वियस आप वाहन तेज चलाएंगे, रैश ड्राइविंग करेंगे, लोगों का आ, जो है जो जीवन है वो तो खतरे में आएगा ही। ओके, तो 336 भी आपको लग सकती है, एक्ट इंडेंजरिंग लाइफ और पर्सनल सेफ्टी ऑफ अदर्स। 337 कहती है ऐसे कार्य द्वारा अवधिकारित करना जिससे दूसरों का जीवन या व्यक्तिक सेम संकटापन्न हो जाए। वही बात है, causing hurt by act endangering life और पर्सन, कुछ ऐसा करना कि जिससे दूसरे की लाइफ जो है आप खतरे में डाल रहे हैं। ओके, 338 है ऐसे कार्य द्वारा घोर उपायित कार्य करना जिससे दूसरों का जीवन या व्यक्तिक सेम संकटापन्न हो जाए। मतलब तीनों में चीज एक ही है कि जब आप आ, कुछ ऐसा कर रहे हैं कि वो सामने वाला हर्ट हो सकता है, पब्लिक हर्ट हो सकती है, तो उन पर ये धाराएं लग सकती हैं। दो सौ उनासी के साथ साथ ये भी लग सकती हैं। अगर आप रैश ड्राइविंग कर रहे हैं तो सिर्फ दो सौ उनासी ही नहीं, आप पे ये तीनों धाराएं भी जो है लगाई जा सकती है, छत्तीस, सैंतीस और अड़तीस। ठीक है, अब आता है धारा नंबर दो सौ नवासी, जीव जंतु के संबंध में उपेक्षापूर्ण आचरण, negligent conduct with respect to animal, यानी कि जो जीव जंतु होते हैं उनके साथ क्रुएल्टी करना यानी निर्दयता दिखाना, ये हो सकता है। ओके, तो उस पर धारा दो सौ नवासी। आगे है धारा नंबर दो सौ बानवे। दो सौ बानवे है अश्लील पुस्तकों का विक्रय आदि, मीन्स जो गलत तरीके की जो बुक्स होती हैं उनको आप बेच रहे हैं, उनको आप सेल कर रहे हैं, तो आप पर धारा दो सौ बानवे लग सकती है। ठीक है, धारा दो सौ बानवे, ठीक है। धारा दो सौ तिरानवे है तरुण व्यक्ति को अश्लील वस्तुओं का विक्रय आदि। तरुण व्यक्ति यानी कि जो बीस वर्ष से कम का जो व्यक्ति होगा उसको आप जो है ऐसी अश्लील चीज़ें बेच रहे हैं, सीडीज होगी या बुक्स होगी, आ, तो उस पर धारा दो सौ तिरानवे लग सकती है। ठीक है, दो सौ चौरानवे है अश्लील कार्य और गाने। इसमें क्या है कि आप कोई गलत काम कर रही हैं अश्लील और गाने बना रहे हैं या तो उस पर धारा दो सौ चौरानवे लग सकती है। ठीक है, दो सौ चौरानवे ए है लॉटरी कार्यालय रखना, यानी कि गलत तरीके से अगर आप लॉटरी बेच रहे हैं तो उस पर दो सौ चौरानवे ए लग सकती है। ठीक है, ठीक, चलिए अगला आता है अध्याय नंबर पंद्रह। अध्याय पंद्रह कहता है धारा आ, सबसे धर्म से संबंधित, जो धर्म से रिलेटेड अपराध होते हैं उनके बारे में, ऑफेंसेस रिलेटिंग टू रिलीजन। देखिए इसमें किसी वर्ग के धर्म का अपमान करने के आशय से उपासना के स्थान को क्षति करना या अपवित्र करना। ठीक है, जैसे आ, मंदिर है उसमें आके कोई दंगा करे या गलत चीज़ें करे, ऑब्वियस है वो आ, धर्म को हानि पहुंचाएगा। ठीक है, या फिर मस्जिद के आगे जाके कोई ऐसी चीज़ें करे, ओके, तो मतलब जहाँ पे आप, आपकी आस्था है और वहाँ पर लोग आके ऐसी चीज़ें करें तो उस पर धारा दो सौ पचानवे लग सकती है। ठीक, चलिए आगे दो सौ छियानवे, धार्मिक जमाव में विघ्न करना। धार्मिक जमाव में जैसे फॉर एग्जांपल कहीं पे आ, किसी धार्मिक काम के लिए इकट्ठा हुए, फॉर एग्जांपल मंदिर में लोग इकट्ठा हुए हैं भजन वजन करने के लिए जो भी, या आ, किसी सत्संग में है और वहाँ पर आकर कुछ ऐसी चीज़ें करना, विघ्न डालना, तो उस पर धारा दो सौ छियानवे लग सकती है। ओके, डिस्टर्बिंग रिलीजियस असेंबली।
उसके बाद दो सौ पचानवे, ओके सॉरी, दो सौ पचानवे के साथ दो सौ पचानवे ए भी याद रखिए, विमर्शित और विद्वेषपूर्ण कार्य जो किसी वर्ग के धर्म या धार्मिक विश्वासों का अपमान करके उसकी धार्मिक भावनाओं को आहत करने की आशय से किए गए हों। मतलब ऐसे कार्य हैं जो किसी के धार्मिक विश्वास का अपमान करे, उनकी धार्मिक भावनाओं को आहत करे, तो उस पर दो सौ पचानवे ए लग सकती है। ठीक है। दो सौ सत्तानवे है कब्रिस्तानों आदि में अतिचार करना। इसमें क्या है, आ, मतलब जैसे कब्रिस्तान में अंत्येष्टिक जो कार्य होती हैं या, या आ, मानव शव के साथ कुछ ऐसी चीज़ें करे लोग, ठीक है, तो उस तरीके का जब अपराध करते हैं तो उस पर धारा दो सौ सत्तानवे लग सकती है। ऑब्वियस है वो भी किसी के धर्म को ही आप वो कर रहे हैं, ठीक है, तो कब्रिस्तान आदि में अगर अत्याचार होता है तो वहाँ पर भी धारा लग सकती है दो सौ सत्तानवे। धारा दो सौ अट्ठानवे, धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के विमर्शित आशय से शब्द उच्चारित करना आदि। मतलब किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए ऐसे वर्ड्स बोलना उनके धर्म के बारे में, तो उस पर धारा दो सौ अट्ठानवे। ठीक है, चलिए आगे आता है अध्याय नंबर सोलह, मानव शरीर पर प्रभाव डालने वाले अपराध, जो you know offence human body को अफेक्ट करे जो अपराध, उनके बारे में बात हो रही है, तो ये अध्याय सोलह में है। ओके, चलिए अध्याय सोलह में आता है सबसे पहले धारा दो सौ निन्यानवे बटे तीन सौ चार। दो सौ निन्यानवे बटे चार क्या है? आपराधिक मानव वध, कल्पेबल होमिसाइड। और मतलब आपराधिक मानव वध कि मतलब जो सोच समझ कर ऐसा काम करता है, मतलब ऐसी शारीरिक क्षति करता है, मतलब वो जो भी कर रहा है शारीरिक क्षति उसे कर रहा है कि उसे मृत्यु देनी ही है, उस आशय से अगर कोई काम कर रहा है तो आपराधिक मानव वध जो है माना जाएगा। ओके, तीन सौ चार में क्या है, जो हत्या की कोटि में ना आने वाले आपराधिक मानव वध के लिए दंड जो है इसमें दिया गया है। मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें ना आपराधिक मानव वध एक हत्या होता है, जैसे सेकंड हत्या है तो उसमें तो भाई आ, कि प्रॉपर हाँ मुझे उसकी हत्या करनी वो हो गया। आपराधिक मानव वध वध में आप क्या कह सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल कि एक गड्ढा आपने खोदा, ठीक है, और उस पर जो आपने क्या कर दिया, लकड़ियाँ इस तरीके से बिछा दी हैं कि अगर कोई बंदा वहाँ से गुजरे तो उसे मृत्यु का प्राप्त हो जाए, ठीक है, उसमें गिर जाए या या मारा जाए, तो वो क्या है, एक आपराधिक मानव वध का अपराध जो है माना जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके के काम करना, एक तो डायरेक्ट उसको मारना वो तो हत्या हो जाएगी, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें करना जिससे आपको पता है कि किसी को किसी की मृत्यु जो है उसमें हो सकती है और ऐसे काम कर रहे हैं आप, तो वो आपराधिक मानव वध हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक और एग्जाम्पल जिसमें इसमें हम पढ़ते हैं, देखिए अगर आ, हम बात करें आ, माँ के गर्भ में अगर कोई शिशु है, ठीक है, और वो वहीं पर मतलब मर जाता है, मिसकैरेज जो है हो जाता है, जो भी है, तो वो मानववध नहीं माना जाएगा। लेकिन बच्चा बाहर आ चुका है, जीवित है, आप उसका मतलब आ, क्या कहते हैं वध करते हैं, मतलब आ, आ, किसी रीज़न से कि उसका कोई भाग बाहर नि, निकला है या उसे श्वास लेने में प्रॉब्लम है, तो वो आपराधिक मानववध की दृष्टि में आता है जब अगर उसे you know मारा जाता है तो, ठीक है। या या फिर आ, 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 कोई बंदा आ, किसी को मारना चाहता है और वो गलती से किसी और को मार देता है, उसे नहीं पता है कि वहाँ पर वो है, तो वो भी आपराधिक मानववध जो है माना जाएगा, ठीक है। चलिए इसमें अब उसके बाद आती है धारा नंबर 300, बहुत इंपॉर्टेंट है, 300 और 302 दोनों ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी की हत्या कर रही हैं, आ, किसी को मृत्यु देने के लिए ही वो काम किया गया है, तो वो हत्या आ, मतलब धारा 300। फॉर एग्जाम्पल आपको पता है कि सामने वाला बंदा इस चीज़ से ग्रस्त है, मतलब इस रोग से ग्रस्त है, और आप जानबूझकर कि हाँ भाई अगर इस पे मैं ये एक अटैक करूँगा उसको मौत आ जाएगी, फिर भी वो आप कर रहे हैं तो वो, वो हत्या हो जाएगी, क्योंकि आप उस आशय से कर रहे हैं कि हाँ मैं उसको ऐसा करूँगा तो ऐसा हो जाएगा, तो वो हत्या होगी, ठीक है। 302 में क्या है, पनिशमेंट फॉर मर्डर, जो मर्डर आपने किया है उसके लिए दंड, ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट है 300 और 302, ये याद रखिए। धारा 303 क्या है, आजीवन सिद्ध दोष द्वारा हत्या के लिए दंड, punishment for murder by life convict, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इसमें क्या है, एक्चुअल में क्या कह रहा है कि आपको किसी अपराध के लिए उम्र कैद की सजा दी गई है, आजीवन कारावास आपको दिया गया है, लेकिन उसके बाद भी आप हत्या कर रहे हैं तो आपको मृत्यु से दंडित किया जाएगा। इसमें यह कहा गया है आजीवन सिद्ध दोष द्वारा हत्या के लिए दंड, ठीक है। धारा 303 ये कहती है कि आपने मतलब आप पहले ही आपको सजा हो चुकी हो चुकी आजीवन कारावास की, ठीक है, लेकिन फिर भी आप जो है आ, क्या कर रहे हैं, अपराध कर रही हैं, तो आपको मृत्यु दंड दिया जाएगा, मृत्यु से दंडित किया जाएगा। ओके, चलिए अगला है धारा 304 ए, उपेक्षा द्वारा मृत्यु कारित करना। 304 तो हमने ऊपर पढ़ लिया, तीन सौ दो सौ निन्यानवे के साथ, ठीक है। अब 304 ए क्या कहता है, उपेक्षा द्वारा मृत्यु कारित करना, मीन्स अगर गलती से कोई डेथ हो जा जाती है तो उस पर 304 ए। फॉर एग्जाम्पल मतलब आ, जैसे आ, अगर हम देखें तो ड्राइवर वगैरह जो होते हैं, अगर उनसे कभी गलती से हो जाता है ऐसा कि एक्सीडेंट हो गया, उसमें मृत्यु हो गई है, तो उस पर 304 ए लग सकती है, ठीक है। उसने वो जानबूझकर नहीं किया है, बट हो गया है गलती से, अगर वो डेथ हो जाती है तो ओके, उसमें 2 वर्ष तक की सज़ा हो सकती है, जुर्माना हो सकता है, दोनों से उसे दंडित किया जा सकता है, ठीक है। तो गलती से मतलब उसका मोटिव नहीं था कि हाँ भाई ऐसा हो रहा है, बट अनजाने में उससे वो चीज़ हो जाती है। Then 304 बी कहती है दहेज मृत्यु, ड्योरी डेथ। ड्योरी डेथ आपको पता है आ, आ, स्त्री के शरीर पर अगर शारीरिक क्षति मिलती है तो उस पर मृत्यु, दहेज मृत्यु का जो है केस हो सकता है। लेकिन ये इसके लिए भी एक कंडीशन है, अगर ये चीज़ शादी के आ, अगर 7 साल से कम हुए हैं तो दहेज मृत्यु जो है मानी जाएगी, ठीक है। बट अगर वो 9 साल है, 10 साल है एंड then उसके शरीर पर वो शारीरिक क्षति है, लेकिन बट उस पर ड्योरी डेथ का केस नहीं बनता है, तो उसकी शादी को अगर 7 साल या 7 साल से कम है तो ही उस पर ड्योरी डेथ लग सकती है, यानी कि दहेज मृत्यु का जो है अपराध लग सकता है। अगर आ, जो स्त्री मरी है उसके आ, शरीर पर जो है आ, मतलब शारीरिक स्थिति अगर उसके शरीर को पहुंचाई गई है तो ओके, तो वहां पर मान सकते हैं कि हाँ भाई आ, आ, जो ससुराल वाले हैं उन्होंने ये सब दहेज के लिए किया है, अगर उसकी शादी को 7 साल से कम हुआ है तो, ठीक। चलिए धारा 305, ये कंडीशन याद रखिए 7 साल वाली, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। धारा 305 क्या कहती है, शिशु या उन्मत्त व्यक्ति की हत्या का दुष्प्रेरण, 18 वर्ष से। दुष्प्रेरण क्या होता है? उकसाना, मतलब आप किसी को उकसा रहे हो शिशु की हत्या करने के लिए, या उन्मत्त व्यक्ति, उन्मत्त व्यक्ति मतलब आ, आ, जो क्या कहते हैं उसे, दिमाग से थोड़ा वो होता है, 18 वर्ष से जो कम हो उसको, ठीक है, उसकी आत्महत्या के लिए जब आप उस उकसा रहे हैं तो वहां पर धारा 305 लगेगी, ठीक है। धारा 306 है आत्महत्या का दुष्प्रेरण, अबेटमेंट ऑफ सुसाइड। यहाँ पे था शिशु और उन्मत्त व्यक्ति को उकसाना, और यहाँ पर है मतलब किसी को भी आत्महत्या के लिए उकसाना, तो धारा 306 लगेगी, ठीक है। आगे है हत्या करने का प्रयत्न, मीन्स अटैम्प्ट टू मर्डर, हत्या, किसी की हत्या करने का अगर आप प्रयत्न कर रहे हैं तो धारा 307 लगेगी। और अगर आप कर रहे हैं अटैम्प्ट टू कमिट सुसाइड, आत्महत्या करने का प्रयास कर रही हैं तो धारा 309 लगेगी, ठीक है।
ये याद रखिए, एक तो हत्या करने का प्रयत्न, अटेम्प्ट टू कमिट सुसाइड, क्योंकि ये देखिए सारी धाराएं हम वो पढ़ रहे हैं जो you know हमेशा यूज में आती हैं। ओके, अब एक्सीडेंट भी होते हैं, हत्या भी होती है, चोरी भी होती है, आत्महत्या की भी कोशिश करते हैं, तो ये तो वो चीज़ें हैं जो हमेशा जो है यूज़ में होती हैं। ठीक है, जो धाराएं हमेशा लगती हैं वो सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ रहे हैं, अदरवाइज धारा बहुत हैं, ठीक है, बट सारी नहीं पढ़नी है हमें। ठीक है, चलिए आगे है धारा 310 और 311। 310 में है ठग और 311 में है इसकी पनिशमेंट, मतलब जो कोई ठग होगा उसको दंडित किया जाएगा। ठीक है, देखिए ठग में क्या है, किसी को लूटना या बच्चे चुराना हो गया, किसी को मार के उसको लूट लेना हो या शिशुओं की चोरी करना हो, ये ठग में आएगा। फिर उसके लिए दंड है, जो ठगेगा अब उसको दंड तो दिया ही जाएगा, तो जुर्माने से भी हो सकता है। ठीक है, 312 कहता है गर्भपात कारित करना, कोजिंग मिसकैरेज। अगर आप किसी का मिसकैरेज करा रही हैं, मतलब गर्भपात कारित कराने का जो रीज़न है वो स्त्री की जान बचाने से रिलेटेड नहीं है, कोई और ही रीज़न है। फॉर एग्जांपल अगर आप आ, ये चेक करा लेते हैं कि हाँ भाई आ, लड़की है एंड then आप उसको मिसकैरेज कर, आ, मतलब अबॉर्ट करवा रही हैं, तो उस पर धारा 312। अब एक तो होता है कि कुछ रीज़न से कि वो आ, बच्चा बच्चे में अगर कोई प्रॉब्लम है देन मिसकैरेज करा रहे हैं, या या उससे उसकी माँ को कोई प्रॉब्लम हो सकती है वो करा रहे हैं, देन सही है। लेकिन अगर आप आ, किसी और रीज़न से मिसकैरेज करा रहे हैं कि हाँ भाई लड़का नहीं है लड़की है हम इसलिए करा रहे हैं, तो उस पर धारा 312 लग सकती है। और ये होता है स्त्री की स्वेच्छा से, यानी कि उस वुमेन को पता होता है कि हाँ भाई उसका मिसकैरेज मतलब अबॉर्शन जो है करवाया जा रहा है। ठीक है, ठीक है, चलिए आगे धारा 313 है स्त्री की सम्मति के बिना गर्भपात कारित करना। इसमें था स्त्री की सहमति के साथ, 313 में है स्त्री की सम्मति के बिना, यानी कि उसको पता नहीं है कि उसको उसका जो है अबॉर्शन करवाया जा रहा है, गर्भपात जो है उसका करवाया जा रहा है, तो उस पर धारा 313 लगेगी। 314 क्या है, गर्भपात कारित करने के आशय से किए गए कार्यों द्वारा कारित मृत्यु। इसमें क्या है कि किसी महिला का आप गर्भपात करवा रही हैं और उस दौरान उस महिला की मृत्यु हो जाती है, तो धारा 314 लगेगी। ठीक है, फिर आता है धारा 319 और 323। 319 क्या है, उपहति। उपहति यानी कि किसी को हर्ट करना, ठीक है, मतलब कोई व्यक्ति किसी को शारीरिक पीड़ा देता है या उसे हर्ट करता है तो वो उपहति मानी जाएगी और उस पर धारा 319 लग सकती है। 323 क्या है? स्वेच्छा उपहति करने के लिए दंड। ठीक है, किसी को हर्ट करने के लिए दंड का प्रावधान 323 में है। 320 है घोर उपहति यानी कि ग्रीवियस हर्ट। अब घोर उपहति में कौन सा आता है? घोर उपहति में बहुत सारे हैं, जैसे आ, आ, किसी की आंखें फोड़ देना आ, या किसी के कान में कुछ ऐसा करना कि वो कभी सुन ही ना पाए, मतलब ऐसा करना कि उसको बहुत ज़्यादा हर्ट करना, ठीक है, तो वो हो जाएगा। उपति मतलब सिर्फ एक शारीरिक पीड़ा देना या मार दिया पीट दिया तो उस पर 319 लग सकती है। 320 में कुछ उससे बढ़कर करना, ठीक है, किसी की आंखें निकाल लेना, किसी के कान में कुछ ऐसा करना कि वो सुन ना पाए, या आ, किसी के अंग को बिल्कुल तोड़ देना, अलग कर देना, आ, सिर या चेहरे को बिगाड़ देना, तो ये आ, दांतों को उखाड़ देना, जो भी हड्डियां वगैरह है उनको तोड़ देना, तो वो हो जाता है घोर उपति में। ठीक है, तो वो आ जाएगा 320 में ग्रीवियस हर्ट। और 325 में क्या है? स्वेच्छा घोर उपति करने के लिए दंड, मतलब किसी के उकसाए बिना। स्वेच्छा का यहाँ पे मतलब क्या है कि आप वो काम अपने उससे कर रहे हैं, किसी के उकसाने पे नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए दंड होगा 325 में। 319, 323, 320, 325 याद रखिए। फिर आती है 324 और 325 और 26। 324 कहता है खतरनाक आयुध या साधनों द्वारा स्वेच्छा उपअधिकारित करना, मतलब वेपन्स के साथ आप अपने आप से, अपने आप से किसी के उकसाने पर नहीं, किसी को क्या कर रहे हैं, हर्ट कर रहे हैं, तो धारा 324 किसके द्वारा? वेपन्स के द्वारा, ठीक है। 326 है, अब 325 तो हमने पढ़ ली, स्वेच्छा गौरवपति करने के लिए दंड, ऑब्वियस है स्वेच्छा गौरवपति में तो आएगा। अब अगर आप 324 कर रहे हैं तो उस पर 335 25 भी लग सकती है दंड देने के लिए। और 326 भी क्या है, खतरनाक आयुध या साधनों द्वारा स्वेच्छा घोर उपतिकारित करने का दंड है इसमें। ओ एक एक मिनट, अगर आप 324 कर रहे हैं या 326 ऐसा कुछ कर रहे हैं तो उसको 325 के अंडर क्या हो सकती है, पनिशमेंट हो सकती है, दंड मिल सकती है। तो 320 कर रहे हो, 324 है, 326 है, तो इनके लिए दंड का प्रावधान किसमें, 325 में ही है।
ठीक है, चलिए आगे है 326 ए, एसिड हमला। किसी पर आप वॉलेंटरली क्या कर रहे हैं, एसिड फेंक रहे हैं, तो उस पर 326 ए लग सकती है और इसमें जो है आ, कम से कम 10 साल तक की कारावास हो सकती है। ठीक है, एसिड हमला अगर आप किसी भी करते हैं तो। 326 बी है एसिड हमला करने का प्रयास करना, वॉलेंटरली थ्रोइंग और अटैम्प्टिंग टू थ्रो एसिड, किसी पर एसिड डालने का प्रयास करना, तो धारा 326 बी। ओके, एक होता है एसिड हमला हो चुका है तो 326 ए, एक आपने प्रयास किया लेकिन ऐसा हुआ नहीं तो भी आप पर धारा लग सकती 326 बी। 328 धारा क्या कहती है, अपराध करने की आशा से विष इत्यादि द्वारा उपअधिकारित करना, मतलब किसी के खाने में जानबूझकर आप कुछ मिला रहे हैं ताकि वो हर्ट हो जाए, ठीक, तो वो भी एक अपराध है, तो इस पे धारा 328 लग सकती है। ओके, आगे है धारा 332, वेट, लोक सेवक अपने कर्तव्य से भ्योप्रत करने के लिए स्वेच्छा उपअधिकारित करना, वॉलेंटरीली कॉज हर्ट टू, एक मिनट, ओके, डीटर है ये, D E T R, public servant from his duty. ठीक है, इसमें क्या है कि आ, कोई लोक सेवक है जो अपनी ड्यूटी कर रहा है और आप उसको हर्ट करने की कोशिश करें या डराने की कोशिश कर रहे हैं तो उसके बारे में बताया गया है, तो उस पर धारा 332 लग सकती है। ठीक है, और इसमें घोर उपअधिकारित करें तो वो धारा 333 हो जाएगी। ठीक है, मतलब कोई लोक सेवक है और वो अपने कर्तव्य का निर्वहन कर रहा है अच्छे से, आ, और उसके मतलब उसको आ, हर्ट किया जाए, ठीक है, तो उस पर लग सकती हैं। आगे धारा दो तीन सौ उनतालीस और तीन सौ इकतालीस। तीन सौ उनतालीस क्या कहता है, ये तीन सौ उनतालीस और तीन सौ चालीस, एक में सदोष अवरोध है और दूसरे में सदोष परिरोध है। अवरोध का मतलब क्या है, आ, जो किसी कोई मतलब जो कोई किसी व्यक्ति के रास्ते में बाधा डालता है, मतलब आ, कोई रास्ता है कि आपको यहाँ पे जाने का अधिकार नहीं है और उसके रास्ते में रुक जाए तो वो हो जाता है सदोष अवरोध। ठीक है, सदोष परिरोध क्या होता है, रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट, कि आप किसी बंदे को चारों ओर से जब बंद कर देते हैं, ठीक है, जब आप किसी बंदे को चारों ओर से बंद कर देते हैं तो वो सदोष परिरोध की उसमें आ जाएगा भाषा में, मतलब आ, किसी भी तरीके से उसको बंद करके रखना। यहाँ पर थी सिर्फ रास्ते में रुकावट करना कि भाई तू इस रास्ते से नहीं जा सकता। फॉर एग्जाम्पल कोई जा रहा है और आके दूसरा अड़ जाए कि नहीं तू इस रास्ते से नहीं जा सकता, ये हमारा है, ठीक है, तो ऑब्वियस है वो दूसरे रास्ते से जा सकता है। ओके, पॉसिबिलिटी है, है उस पर भी आप धारा लग सकती है तीन सौ उनतालीस। परिरोध में क्या हो जाएगा कि आप किसी को बंद करके रख रहे हैं चार दीवारी में, ठीक है, तो वो भी एक अपराध है कि आप उसके तरफ आपने एक सीमा बना दी है कि आप इससे बाहर नहीं जा सकते हैं, तो वो सदोष परिरोध हो जाएगा। तो ये याद रखिए। तीन सौ इकतालीस में क्या है, इस सदोष अवरोध के लिए दंड है, पनिशमेंट है, और तीन सौ चालीस और बयालीस, चालीस में परिरोध है तो बयालीस में सदोष परिरोध के लिए दंड है, यानी कि पनिशमेंट है फॉर रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट। ओके, तो ये अवरोध और परिरोध का मतलब है, ठीक है। चलिए आगे आता है तीन सौ उनचास। तीन सौ उनचास कहता है बल यानी कि फोर्स। कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति पर अगर बल का प्रयोग कर रहा है तो वो क्या हो जाएगा, वो उस पर धारा तीन सौ उनचास लग सकती है। ओके, फॉर एग्जाम्पल एक मिनट, आ, आ, जैसे आ, आपको पता है आ, कि आपके भी पड़ोस में होता होगा कि दो लोगों के बीच जो है आ, लड़ाई हो जाती है, एक दूसरे पर बल प्रयोग करते हैं, तो वहाँ पर धारा तीन सौ उनचास, ठीक है, वो कोई अपराधी नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं आ, कि आ, उन लोगों की अगर नहीं बनती है किसी भी चीज़ को लेकर आ, उनमें लड़ाई हो जाती है और वो एक दूसरे पर बल यूज़ करते हैं, तो धारा तीन सौ उनचास लगेगी। फिर आता है आपराधिक बल, क्रिमिनल फोर्स। ये क्या है? मीन्स किसी आ, मतलब आप आ, किसी बंदे को डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, उसको फिर उस पर बल प्रयोग कर रहे हैं, डरा कर धमका कर, या कह लीजिए पिस्टल के बल पर कर रहे हैं कुछ ऐसी चीज़ें, ठीक है, तो वो क्रिमिनल फोर्स होगा, आपराधिक बल होगा, यानी कि वो किया ही इस आशय से जा रहा है, वो बल ही इस आशय से लगाया जा रहा है। ओके, तो वो क्रिमिनल। एक एक सिंपल दो लोगों के बीच लड़ाई हो रही है, उसमें जो फोर्स लगता है उसके लिए तीन सौ उनचास है, बट आपराधिक बल तीन सौ पचास में हो जाएगा, ठीक है। तीन सौ इक्यावन है हमला यानी कि असोल्ट, मतलब आ, किसी पर हमला करना। फॉर एग्जाम्पल कोई बंदा किसी बंदे पर मुक्का इस तरीके से ट्राई करता है कि उसे आ, उस सामने वाले बंदे को पता है कि मैं अगर ऐसे मुक्का मारूंगा तो वो मरेगा ही मरेगा, ठीक है, लेकिन फिर भी वो उसको मार रहा है, तो वो क्या होता है, वो हमला हो जाएगा, ठीक है, कि वो जानते बूझते उस पर हमला कर रहा है। ओके, तो इस तरीके का कुछ।
वो हमला है, ठीक है। चलिए अब आती है धारा तीन सौ चौवन, मोस्ट इंपॉर्टेंट धारा है, आ, पूछी जा सकती है। स्त्री की लज्जा या भंग करने के आशय से उस पर हमला या आपराधिक बल का प्रयोग, मतलब धारा तीन सौ चौवन किस पे लग सकती है? मीन्स किसी भी पब्लिक प्लेस पर आप किसी महिला की बेइज्जती कर रहे हैं या उसको चोट पहुंचाने की, उसे हर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उस पर धारा तीन सौ चौवन लगेगी। ओके, एक और चीज़ याद रखिए, धारा तीन सौ चौवन ए के अंडर कुछ आ, आ, और लो आ, आते हैं, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन बी, कुछ इस तरीके से। इसमें क्या होती है, आ, जो धारा तीन सौ चौवन होती है ये नॉन बेलेबल होती है, गैर गैर जमानती होती है, मतलब इस पर आपको जमानत नहीं मिल सकती है, ठीक है, याद रखिए। देखिए इसमें तीन सौ चौवन ए है सेक्सुअल हैरेसमेंट, यौन उत्पीड़न, ठीक है। ये जो धारा है, ये जो सेक्शन है, ये सिर्फ महिलाओं की रक्षा के लिए बनाया गया है, मतलब उनके लिए प्रावधान है, ठीक है। इसमें भी जैसे अलग-अलग चीज़ें हैं, आ, मतलब आपको कोई फिजिकली टच कर रहा है या आ, आ, आपको फोर्सिबली कोई अश्लील चीज़ें दिखा रहा है, आ, या फिर आ, सेक्स करने के लिए अनुरोध कर रहा है आपसे, तो ये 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 चीज़ें जो होती है ना, ये तीन सौ चौवन ए में आती है और ये नॉन बेलेबल है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई इस, इस तरीके से कुछ कर रहा है तो उस पर धारा तीन सौ चौवन ए लग सकती है। फिर आती है तीन सौ चौवन बी, ठीक है, तीन सौ चौवन बी यानी कि डिसरोब, उस आ, महिला आ, के आ, मतलब आ, कपड़े उतारना, ठीक है, तो वो आ, इस तरीके का जो हरकत करता है उस पर धारा तीन सौ चौवन बी लग सकती है, ठीक है। और आ, कम से कम तीन साल या ज़्यादा से ज़्यादा इसमें सात साल की सज़ा उसको हो सकती है। धारा तीन सौ चौवन सी, छिपकर किसी को देखना या किसी की अश्लील तस्वीरें लेना, ये तीन सौ चौवन सी में आता है, ठीक है। फिर आता है तीन सौ चौवन डी, किसी का पीछा करना, मतलब जो पुरुष महिलाओं का पीछा करते हैं तो ये महिलाओं की रक्षा के लिए बनाया गया है, ओके। और इसमें एक वर्ष से कम सज़ा हो सकती है, लेकिन उसको तीन साल तक भी बढ़ाया जा सकता है। तो सज़ा एक से तीन साल तक होती है अगर कोई किसी का पीछा करता है तो, ठीक। और ये याद रखिए, ये नॉन बेलेबल होती है, गैर जमानती हैं ये, इनमें कोई जमानत नहीं मिलती है। आगे आता है धारा तीन सौ उनसठ बटे तीन सौ तिरसठ। तीन सौ उनसठ में क्या है, व्यपहरण यानी कि किडनैपिंग, और तीन सौ तिरसठ क्या है, व्यपहरण के लिए दंड यानी कि पनिशमेंट फॉर किडनैपिंग। अब ये आप एक चीज़ याद रखिए, व्यपहरण अलग में है और अपहरण अलग में है।
ठीक है। व्यपहरण क्या है, देखिए व्यपहरण है 16 से 18 वर्ष से कम को लड़की है जैसे उसको भगा कर आप ले जा रहे हैं तो वो क्या होती है, व्यपहरण होती है, अपहरण नहीं व्यपहरण होती है, किडनैपिंग होती है। ओके, अपहरण क्या होता है, किसी को डरा धमका कर कोई काम करते हैं ना जब आ, कि आप किसी बच्चे को आ, या किसी भी बड़े को आप जो है आ, चाकू की नोक पे या बंदूक की उस पर जो है लेके जा रहे हैं, आ, उसका आ, अपहरण कर रहे हैं तो वो अपहरण में आएगा, ठीक। लेकिन आप 16 से 18 वर्ष का कम है उसको बहला फुसला कर अपने साथ भगा कर ले जा रहे हैं तो वो व्यपहरण होता है, किडनैपिंग होती है, तो उस पर धारा तीन सौ उनसठ लग सकती है। तीन सौ तिरसठ में क्या है, इस किडनैपिंग पर के लिए दंड है, पनिशमेंट फॉर किडनैपिंग। तीन सौ साठ है भारत में से व्यपहरण करना, ठीक है, यानी कि भारत में से व्यपहरण, भारत के बाहर रहते हुए भारत के अंदर से व्यपहरण करता है और उसे मतलब भारत से बाहर ले जाता है तो उस पर लगता है किडनैपिंग फ्रॉम इंडिया। ओके, एक विधिपूर्ण संरक्षण में से व्यपहरण मीन्स अगर आ, इसमें अगर हम बात करें, इसमें मान लीजिए किसी आ, की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी को दी गई, फॉर एग्जांपल जैसे आ, आ, किसी के मम्मी पापा का डाइवोर्स हो रहा है और उसमें बच्चे की जो कस्टडी है वो किसी एक को दे दी जाती है, ओके, एंड then उसके बा, को बाद उसके बाद जो है उसको लेके चला जाए, आ, आ, अगर फादर को उसको मिलने की परमिशन नहीं है फिर भी वो उसको लेके चला जाता है, ओके, तो वो व्यपहरण होगा, धारा तीन सौ इकसठ उस पर लग सकती है, ठीक है। तो ये है धारा तीन सौ इकसठ। तीन सौ बासठ बहुत इंपॉर्टेंट है, अपहरण यानी कि अबडक्शन, डरा धमका कर अगर किसी को ले जाते हैं तो वो अपहरण की कैटेगरी में आएगा, यानी कि बलपूर्वक जब आप किसी को लेके जाते हैं तो वो अपहरण कहलाएगा। ओके, तीन सौ तिरसठ ए भीख मांगने के प्रयोजन के लिए, तो आपने बहुत सारी मूवीज़ में देखा भी होगा कि आ, मूवीज़ में दिखाते हैं कि बच्चों को जो है आ, भीख मांगने के लिए क्या कर देते हैं, विकलांग बना देते हैं, ठीक है। तो उन पर जो है, जो ऐसा करता है कि बच्चों को भीख मांगने के लिए वो उसे विकलांग कर रहा है तो उस पर तीन सौ तिरसठ ए लग सकती है, ठीक। तीन सौ चौंसठ हत्या करने के लिए व्यपहरण या अपहरण, मतलब किसी का आप किडनैप कर रहे हैं या अबडक्टिंग कर रहे हैं इन ऑर्डर टू मर्डर, आपने अपहरण किया या उसको डरा धमका कर लाए या उसको भगा कर लाए, लेकिन किस आशय से, सिर्फ उसको मारने के लिए, तो उस पर धारा तीन सौ चौंसठ, ठीक है। आगे है तीन सौ चौंसठ ए फिरौती मांगने के लिए, अब अपहरण हो रहा है और आप देन उसके माता पिता से आ, पैसे मांग रहे हैं तो उसके लिए अपहरण करना तीन सौ चौंसठ ए लग जाएगी। तीन सौ पैंसठ है किसी व्यक्ति का गुप्त रीति से और सदोष परिरोध करने के आशय से व्यपहरण, यानी कि किसी बंदे को आपने अपहरण किया है सिर्फ उसको बंद रखने के लिए, ठीक है, तो उस पर धारा 365। धारा 366 कहती है विवाह आदि करने को विवश करने के लिए किसी स्त्री को व्यपहृत करना। मतलब कोई लेडीज जो आपसे शादी नहीं करना चाहती है, देन आप बट आप करना चाहते हैं एंड देन आप उसको क्या कर रहे हैं, लेके जा रहे हैं उसको, आ, उसका अपहरण कर रहे हैं या व्यपहरण कर रहे हैं, तो वो धारा 366 में आ जाएगा। ठीक है, अगला है धारा 366 ए, अप्राप्त व्यय लड़की का अपमान, यानी कि procuration of minor girl. Minor girl यानी कि जो 18 वर्ष से कम आ, आ, साल की जो लड़की है उसको गलत चीज़ें करने के लिए कहा जाए तो उस पर धारा 366 ए जो है लग सकती है। ठीक है, 366 बी विदेश से लड़की का आयात करना, इसमें आती है 21 वर्ष से जो कम आयु की लड़की है बाहर, उसको भारत के बाहर से के किसी देश से अगर भेजा जाए तो वहाँ पर, ठीक है। पहले ये प्रावधान जैसे जम्मू कश्मीर से भी था कि अब तो नहीं है ऑब्वियसली, अब जम्मू कश्मीर आ, आ, वैसा नहीं रहा है, ठीक है, क्योंकि ये भी अब आ, मतलब जो धारा आ, मतलब 370 जो थी वहाँ से हटा दी गई है। ठीक है, तो इसमें क्या है, पहले था कि अगर भारत के बाहर से या जम्मू कश्मीर से अगर लड़की भेजी जाए अंदर तो वो था आयात करना, लेकिन अब सिर्फ इतना है कि अगर भारत के बाहर से 21 वर्ष से कम आयु को अगर भेजा जाता है गलत चीज़ें करने के लिए तो वो आ, उस पर धारा 366 भी लग सकती है। ओके, 367 है व्यक्ति को घोर उपति, दास्तव आदि का विषय बनाने के उद्देश्य से व्यपहरण करना। मतलब आप किसी को हर्ट करने के लिए, उसको अपना गुलाम बनाने के लिए उसका अपहरण कर रहे हैं तो धारा 367। 370 है दास के रूप में किसी व्यक्ति को खरीदना या वयन करना, ट्रैफिकिंग ऑफ पर्सन, किसी को गुलाम बनाने के लिए आप किसी व्यक्ति को खरीद रहे हैं तो वो हो जाएगी धारा 370। फिर धारा 371 दासों का अभ्यासिक व्यवहार करना, यानी कि उनके साथ गलत व्यवहार करना कर रहे हैं तो वो 370 में आता है। ठीक है, इसमें मतलब क्या है कि आप किसी को आयात कर रहे हैं, निर्यात कर रहे हैं, उसकी इच्छा के विरुद्ध वो चीज़ें कर रहे हैं तो वो धारा 371 के अंदर आएगा। ओके, 372 है वेश्यावृत्ति आदि के प्रयोजन के लिए अप्राप्त व्यय को बेचना। ठीक है, कि 18 साल से कम आ, आ, की जो बच्ची है उसको आप वेश्यावृत्ति के लिए बेच रहे हैं, गलत काम करने के लिए आप उसको किसी और को सौंप रहे हैं, आगे वो किसी और को सौंप रहा है, तो वो धारा 372 उस पर लग सकती है।
ठीक है। 373 वैश्यावृत्ति आदि के प्रयोजन के लिए अप्राप्त व्यय को खरीदना, ये है खरीदना। ऑब्वियस है, अब अगर कोई बेचेगा तो दूसरा उसको खरीदेगा भी, केस तो दोनों पे ही चलेगा, जिसने खरीदा उस पर भी, जिसने बेचा उस पर भी, तो उसके लिए धारा 373 हो जाएगी। ठीक है, आगे आती है धारा 374 विधि विरुद्ध अनिवार्य श्रम। ठीक है, इसमें क्या है कि आ, किसी व्यक्ति को उसकी इच्छा के विरुद्ध जो है श्रम करने के लिए अगर विवश किया जाएगा तो उसके लिए है ये 374। इसमें इसको एक वर्ष तक की सजा हो सकती है, जुर्माना या फिर दोनों से दंडित किया जा सकता है। आगे आता है 375, मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट इंपोर्टेंट है धारा 375 बलात्संग यानी कि रेप, और पनिशमेंट ऑफ फॉर रेप ये 376 में है। बलात्संग कब होगा? जब वो स्त्री की इच्छा के विरुद्ध हो, स्त्री की सहमति के बिना हो, जोर जबरदस्ती उससे किया गया हो, उसको भय में डालकर किया गया हो, जब आ, इन सिचुएशन में किया जाता है तो वो रेप कहलाएगा। ओके, और 376 में क्या है, इनके लिए दंड का प्रावधान है। ठीक, आगे आती है 376 ए, इसमें क्या है, पीड़िता की मृत्यु या लगातार विकृतशील दशा कारित करने के लिए दंड। मतलब आप कोई गलत काम उसके साथ कर रहे हैं और उसमें उसकी मृत्यु हो जाती है, या आपने उसके साथ ऐसी हैवानियत की कि आ, मतलब वो उसकी दशा बहुत बुरी हो गई है, तो उस पर आपको 376 ए उस पर लगेगी। ठीक है, 376 बी क्या है कि अलग किए जाने के दौरान किसी पुरुष द्वारा अपनी पत्नी के साथ संभोग, मतलब सेक्सुअल इंटरकोर्स हो रहा है, जबकि केस चल रहा है कि वो दोनों अलग हो चुके हैं, मतलब तलाक का केस उनका चल रहा है, लेकिन देन वो चीज़ें करते हैं, तो 376 बी। ठीक है, 376 सी प्राधिकार में किसी व्यक्ति द्वारा मैथुन, sexual intercourse by person in authority, मतलब आ, आप जेल वगैरह में हैं, आपके साथ वहाँ पे कोई अधिकारी या ऑफिसर कुछ गलत करता है तो 376 सी लग सकती है। ठीक है, 376 डी है गैंग रेप, सामूहिक बलात्संग, अस्पताल के प्रबंध या कर्मचारी आदि के किसी सदस्य द्वारा उस अस्पताल में किसी स्त्री के साथ, ठीक है, मतलब अस्पताल में जो है जो भी प्रबंध है, कर्मचारी हैं, वो मिलकर अगर आपका रेप करते हैं देन गैंग रेप की कैटेगरी में वो आता है और 376 डी उस पर लग सकती है। ठीक है, ओके, आगे चलिए 376 ई, 376 ई क्या है, पुनरावृत्ति करती अपराधियों के लिए दंड, मतलब कोई ऐसी चीज़ें बार बार कर रहा है, बार बार ऐसे अपराध कर रहा है, तो उसके लिए दंड का प्रावधान है, पनिशमेंट फॉर रिपीट ऑफेंडर्स। धारा 377 है प्रकृति के विरुद्ध कोई अगर अपराध कर रहा है, अननेचुरल ऑफेंसेस कर रहा है, तो धारा 377 लगेगी। ठीक, अब अगला आता है अध्याय 17, संपत्ति के विरुद्ध अपराधों के विषय में, ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो अपराध होते हैं। सबसे पहले 378, अगर आप चोरी कर रहे हैं, तो 378। चोरी के लिए दंड का प्रावधान तीन सौ उनासी में, दोनों इंपॉर्टेंट है, चोरी और चोरी के लिए दंड। 380 किसी के निवास गृह, घर में अगर आप चोरी कर रहे हैं तो 380, ठीक है। 381, क्योंकि अब चोरी हमेशा ऐसा तो नहीं है कि घर में ही होगी, तो चोरी के लिए तो 378 लगेगी ही, साथ में अगर आप घर में चोरी कर रहे हैं तो 380 हो जाएगी। लिपिक या सेवक द्वारा स्वामी के कब्जे की संपत्ति की चोरी, ठीक है, मतलब आपका कोई मालिक है और आप उसके सेवक हैं या लिपिक हैं और आप जो है उसकी संपत्ति को चुराने की कोशिश कर रहे हैं तो धारा 381। 382 है चोरी करने के लिए मृत्यु, पति या अवरोध कारित करने की तैयारी के पश्चात चोरी। अब आपको पता है आजकल चोरी ऐसी भी हो रही है कि पहले आ, मतलब उन लोगों को मार दिया जाता है एंड then सब कुछ लूट कर ले जाती हैं, तो उन पर धारा 382 लगेगी, ठीक है। 383 और 384 एक्सटोर्शन और पनिशमेंट फॉर एक्सटोर्शन, यानी कि किसी को एक्सटोर्शन क्या होता है, किसी की संपत्ति को लूट लेना या पैसे को लूट लेना, उसकी प्रॉपर्टी जो है उसको ले लेना, वो एक्सटोर्शन होता है, ठीक है। फिर 384 में क्या है, उस एक्सटोर्शन के लिए दंड का प्रावधान है, ठीक है। 385 क्या कहती है, देखिए, उद्यापन करने के लिए किसी व्यक्ति को सती के ब्याह में डालना कि मैं आपको हार्म कर दूंगा, मैं आपके साथ ऐसा कर दूंगा, देन आप उससे उसकी संपत्ति लूट रही हैं, तो वो धारा 385, ठीक है। एक्सटोर्शन के लिए आपने क्या किया, उसको डराया धमकाया कि अपनी प्रॉपर्टी मेरे नाम लिख दे, नहीं तो मैं आप तुम्हारे घर वालों को मार दूंगा या ये कर दूंगा वो कर दूंगा, वो चीज़ें। अब आता है धारा 390 और 92। 390 में लूट है और 392 में लूट के लिए दंड है। एक 391 है जिसमें डकैती और 395 में डकैती के लिए दंड है। अब रोबरी और डकैती, इसमें भी फर्क है। अगर दो या दो से ज़्यादा लेकिन 5 से कम अगर ये काम करते हैं लूटने का, तो वो लूट कहलाएगी, लेकिन 5 और 5 से ज़्यादा है तो वो डकैती कहलाएगी, ठीक है। तो बंदों पे डिपेंड करता है, तो ये चीज़ याद रखिए। 390 और 92 और 391 और 95, ठीक है, साथ साथ इनकी पनिशमेंट भी याद रखिए। आगे 393 है लूट करने का प्रयत्न, अटेम्प्ट टू कमिट रॉबरी। अगर आप लूट करने का प्रयत्न कर रही हैं, प्रयास कर रही हैं, तो धारा 393 लग सकती है। ओके, हत्या सहित डकैती, यानी कि आप हत्या भी कर रहे हैं डकैती भी कर रहे हैं, तो 396 धारा लगेगी। ओके, 399 में है अगर डकैती के लिए तैयारी कर रहे हैं, मेकिंग प्रिपरेशन टू कमिट डकैती, तो धारा 399, ठीक है। डकैती करने के प्रयोजन से एकत्रित होना, assembling for purpose of committing डकैती, ठीक है, लेकिन आप उस प्रयोजन के लिए एकत्रित हो रहे हैं कि आप डकैती कर पाएं, तो उस पर धारा 402 लगेगी, ठीक है। चलिए आगे धारा 405 और 406 आपराधिक न्यास भंग, यानी कि क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, और देन 406 है punishment for criminal breach of trust, विश्वास तोड़ना किसी का। ओके, 405 में क्या है आ, कि मान लीजिए एक बंदा है उसने आ, किसी दूसरे बंदे को आ, अपना घर जो है दे दिया है कि हाँ भाई आ, मैं कुछ काम के लिए वहाँ जा रहा हूँ और आप जो है मेरे घर का और मेरे घर के सामान का जो है क्या कर लीजिए, देखभाल कर लीजिएगा, ठीक है, इसको संभाल लीजिएगा। लेकिन उसके जाने के बाद वो दूसरा बंदा क्या करता है, पीछे से उसके सामान को बेच देता है, ठीक है, सामान को क्या करता है, बेच देता है, तो वो क्या हो जाएगा, आपराधिक न्यास भंग, वो इस कैटेगरी में आएगा, तो उस पर धारा 405 लग सकती है और 406 में उसकी सजा का प्रावधान है। यानी कि वही हो गया विश्वास तोड़ना, कि आप उस बंदे ने विश्वास से काम किया, कहा कि हाँ भाई ऐसा कर लेना मेरे आने तक, ठीक है, मेरी प्रॉपर्टी को संभाल लेना या मेरे सामान को संभाल लेना, देन उसके बाद वो बंदा उसी की प्रॉपर्टी को बेच रहा है, आ, उसका विश्वास तोड़ रहा है, तो वो धारा 405 उस पर लग सकती है। ओके, फिर आता धारा 408, लिपिक या सेवक द्वारा न्यास भंग, मतलब कोई मालिक आ, है और उसके जो भी सेवक हैं वो अगर उसकी प्रॉपर्टी को ऐसे आ, बेच रही हैं या मतलब उसके विश्वास को तोड़ रही हैं, तो उस पर धारा 408। उसके अलावा लोक सेवक हुए, बैंकर हुए, व्यापारी हुए, ये अगर आपराधिक न्यास भंग करते हैं तो धारा 409। ठीक है, आगे है धारा 411, चुराई हुई संपत्ति को बेईमानी से प्राप्त करना, डिसऑनेस्टली रिसीविंग स्टोलन प्रॉपर्टी। आपको पता है कि जो सामान आप ले रहे हैं वो चुराया हुआ है, देन आप तब भी उसको ले रहे हैं, तो धारा 411। फॉर एग्जाम्पल जैसे गांव वगैरह में आ, आता है ना चोरी का सामान बेचने के लिए लोग, ठीक है, हमें पता होता है कि हाँ भाई वो चोरी का सामान है, बट फिर भी हम क्या करते हैं उसको खरीद लेते हैं, तो उस पर धारा 411 लग सकती है। ओके, वो भी बेईमानी है ये जानते हुए कि हाँ भाई वो चुराई हुई संपत्ति है उस बंदे की, एंड देन हम उसको खरीद रहे हैं, तो धारा 411। 413 क्या है, चुराई हुई संपत्ति का अभ्यास व्यापार करना, मतलब habitually dealing in stolen property, संपत्ति चुराई और उसको लगा उसका लगातार व्यापार कर रही हैं आप, उसको बेच रही हैं, तो धारा 413। 415 और 417 किसी के साथ चीटिंग करना, छल करना, और छल के लिए दंड का प्रावधान। ठीक है, तो आप किसी के साथ वही चीटिंग कर रहे हैं, उसको हानि पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वही छल आ जाएगा। धारा 420 है छल करना और संपत्ति प्रेरित करने के लिए बेईमानी से उत्प्रेरित करना, cheating and dishonestly inducing delivery of property. इनमें अगर आप देखेंगे तो आपने आ, कभी पढ़ा हो कि किसी और की संपत्ति को आ, लोग अपनी कहकर बेच देते हैं कि हाँ भाई ये तो मेरी संपत्ति है। ठीक है, ऐसे बहुत सारे केसेस जो हैं होते हैं कि जो अपनी संपत्ति को दूसरे की बताकर बेच देते हैं या किसी की संपत्ति पर कब्जा कर लेते हैं देन उसको बेच देते हैं, तो उस पर धारा 420 जो है लग सकती है। ओके, आगे धारा 425 और 26 है, रिश्ती की नुकसान पहुंचाना, मिसचीफ, मतलब जानबूझकर ऐसा कार्य करना कि जिसका आपको पता है कि सामने वाले को नुकसान होगा, फिर भी आप वो कर रहे हैं, तो उस पर धारा 425 जो है लग सकती है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल दो बंदे हैं ए बी, ए के पास कुछ आ, स्पेशल आ, मतलब जो भी आ, कागज वगैरह जो है हैं, और बी क्या करता है उसको जला देता है, तो वो धारा 425 में आ जाएगा, मतलब उसका नुकसान कर दिया ना फर्स्ट वाले का तो, ठीक है। या फिर जैसे आ, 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 किसी किसान ने गेहूं की फसल बोई और दूसरा किसान क्या करता है, या कोई भी बंदा जिससे उसकी नहीं बनती है वो आके क्या करे, पीछे से उसकी गेहूं के जो भी खेत हैं उसमें आग लगा दे ताकि वो जितना भी गेहूं है वो जल जाए, तो वो क्या है, वो भी नुकसान ही है, तो वो किसके अंडर आएगा, 425 के अंडर आएगा। ओके, तो वो होता है मिसचीफ। और 426 में क्या है, उसके लिए पनिशमेंट है। ठीक, 428 है 10 रुपये के मूल्य के जीव जंतु को वध करने या उसे विकलांग करने द्वारा रिश्ती, मतलब 10 रुपये से ज़्यादा के मूल्य का जो भी जीव जंतु होगा। ओके, जब ये आया ऑब्वियस है आईपीसी जब आई तो 10 रुपये तो बहुत ज़्यादा होते थे। ओके, 10 रुपये के मूल्य से अधिक का जो जीव जंतु था उसको अगर आप हानि पहुंचा रहे हैं, उसको आप विकलांग बना रहे हैं, तो उस पर धारा 428 जो है लग सकती है। ठीक है, आगे धारा 441 है आपराधिक अतिचार, यानी कि क्रिमिनल ट्रेसपास, किसी दूसरे की संपत्ति पर कब्जा करना, धारा 441। ठीक है, धारा 442 में क्या है, हाउस ट्रेसपास, घर पर कब्जा कर लेना। ठीक है, घर पर कब्जा कर लेना। और 448 में इसकी पनिशमेंट है हाउस ट्रेसपास की। ओके, चार सौ तिरतालीस है प्रच्छन्न गृह अतिचार, किसी के घर में जबरदस्ती घुस जाना, किसी के घर में जबरदस्ती घुसना, धारा 443। 444 क्या है, रात के समय अगर आप किसी के घर में घुस रहे हैं तो धारा 444 लग सकती है और इसकी पनिशमेंट है 453 में। ठीक है, 445 है गृह भेदन, वही हाउस ब्रेकिंग, घर के अंदर आप मान लीजिए चोरी के इरादे से घुस रहे हैं तो वो गृह भेदन हो जाएगा, रात के समय घुस रहे हैं तो वो रात्रो गृह भेदन हो जाएगा। 456 में इनकी गृह भेदन और इसकी क्या है हाउस ब्रेकिंग की पनिशमेंट है, दोनों की, 445 और 446 की 456 में है। ओके, 452 है उपति हमला या सदोष अवरोध की तैयारी के पश्चात, मतलब किसी को हर्ट, हमला और इसकी तैयारी करने के पश्चात आप घर में घुस रहे हैं तो वो धारा 452, मतलब सब कुछ आपने तैयार कर लिया, भाई हमें ये करना है, इसको आम करना है पहले, देन घर में घुसना है देन चार सौ बावन लगेगी। ओके, आगे है दस्तावेज और संपत्ति चिन्ह संबंधी अपराध, यानी कि offences relating to document and property mark. Okay, सबसे पहले आप एक काम कीजिएगा, ये जो है अध्याय इनको पढ़ लीजिएगा ताकि एक आइडिया हो जाए कि किसमें किससे चीज़ें रिलेटेड दी गई हैं। ओके, तो ये भी एक आ, सही चीज़ है। देखिए अध्याय पूछा जा सकता है, क्यों पूछा जा सकता है, जैसे ग्राम सचिव का एग्जाम था तो उसमें अध्याय से पूछ लिया गया कि किस अध्याय में क्या कहा गया है। धारा तो आई आई, लेकिन अध्याय भी उतने ही इंपॉर्टेंट है। ओके, तो जो बच्चे धारा नहीं याद कर पाए सारे, कम से कम वो अध्याय ज़रूर याद करें, तो एक you know वो मिल जाएगा आपको कि हाँ भाई किस अध्याय में किससे रिलेटेड बातें की गई हैं। आगे चलिए, देखिए धारा चार सौ तिरसठ और पैंसठ आती है। इसमें सबसे पहले कूट रचना, फोर्जरी यानी कि जालसाजी, ठीक है। और चार सौ पैंसठ में क्या है, पनिशमेंट फॉर फोर्जरी, जालसाजी की जो है आ, क्या कहते हैं इसको, पनिशमेंट के बारे में बताया गया है, ठीक। चार सौ चौसठ है मिथ्या दस्तावेज रचना, यानी कि जो जाली कागज बनाते हैं, मेकिंग ए फॉल्स डॉक्यूमेंट, वो धारा चार सौ चौसठ में आता है। चार सौ सड़सठ है मूल्यवान प्रतिभूति, बिल इत्यादि की कूट रचना। अब देखिए नकली स्टाम्प वगैरह तो हमने पढ़ लिया था, ठीक है। अब ये थोड़ी सी आ, और डीप वाली जो होती है ना वो धाराएं हैं कि आप फॉल्स डॉक्यूमेंट बनवा रहे हैं, बिल विल फॉल्स बनवा रहे हैं, तो उनकी जो आती है ना forgery of valuable security will etcetera, तो वो धारा चार सौ सड़सठ। स्टाम्प वाली क्या थी, मतलब गलत तो वो भी था लेकिन वो हल्की धारा ही कह सकते हैं ना आपकी, छोटा मोटा अपराध था। ओके, तो वो अलग हो जाएगा। और धारा चार सौ सड़सठ ये गहरे अपराध है जो आ, अगर करें तो लगता है धारा चार सौ सड़सठ, ठीक है। इसमें दस वर्ष तक की सजा हो सकती है। उसमें वही था दो साल या दंड, आपको जुर्माना लगा दिया, आ, लेकिन इसमें क्योंकि ये आ, जो अपराध होते हैं ज़्यादा है तो इसमें दस साल तक की कारावास हो सकती है। ओके, आगे है छल के प्रयोजन से कूट रचना, means forgery for purpose of harming reputation. एक मिनट, ओके, यहाँ पे रेप्यूटेशन नहीं, चीटिंग आएगा। चीटिंग यानी कि किसी को लूटने के लिए आप कुछ कर रहे हैं तो वो धारा चार सौ अड़सठ हो जाएगा, ठीक है। चार सौ उनहत्तर में क्या ख्याति को अपहानि पहुंचाने के यहाँ से, जो जो आप आ, सुनते भी होंगे मानहानि का केस, कि अगर आप किसी की रेपुटेशन को हार्म कर रहे हैं तो वो सामने वाला बंदा आप पे मानहानि का केस कर सकता है, तो उस पर धारा चार सौ उनहत्तर लग सकती है। तो यहाँ पे चीटिंग आएगा, हार्मिंग चीटिंग, ठीक, हार्मिंग चीटिंग नहीं, आ, ये होगा फोर्जरी For purpose of cheating, for purpose of cheating, इतना ही होगा, ठीक है। आगे चलिए, धारा 470 है कूट रचित दस्तावेज या इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख, यानी कि फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट बनाना या फोर्ज्ड इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को तैयार करना, ये चीज़ें। इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड में जैसे कोई फ़ोटो आपने आ, इस तरीके से बना ली जो गलत है, ठीक है, या कुछ वीडियोस इस तरीके से एडिट कर लिए जो सही नहीं है, नकली है, तो वो धारा 470 उस पर लग सकती है। आगे धारा 471 है, कूटरचित दस्तावेज या इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख का असली के रूप में उपयोग लाना। ये पता आपको कि वो नकली दस्तावेज है, जाली है, ठीक है, फिर भी आपको आप उनका यूज़ कर रहे हैं असली की तरह कि हाँ भाई ये तो असली है, गलत नहीं है, तो धारा 471। 478 में व्यापार चिन्ह यानी कि ट्रेडमार्क से रिलेटेड है ये चीज़ें, ठीक है, 478 में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पढ़ते हैं विवाह संबंधी अपराध, ऑफेंसेस रिलेटिंग टू मैरिज, जो विवाह से संबंधित अपराध है। धारा चार सौ चौरानवे क्या कहती है, देखिए, पति या पत्नी के जीवन काल में पुनः विवाह करना। हस्बैंड वाइफ जीवित है, या तो पति दूसरी शादी कर ले वाइफ की रहते, यानी कि दूसरी शादी से रिलेटेड ये हो गया, तो धारा तो चार सौ चौरानवे उस पर लगेगी। चार सौ छियानवे है विधि पूर्ण विवाह के बिना कपटपूर्वक विवाह कर्म पूरा कर लेना। ओके, आप विधि पूर्ण विवाह नहीं कर रहे हैं, छल पूर्वक विवाह कर रहे हैं, तो धारा चार सौ छियानवे। चार सौ सत्तानवे को जो है जार कर्म जो है, जो, जो पहले क्या कहते हैं एक्सटर्नल अफेयर हो, नहीं सॉरी क्या कहते हैं उसको, एक्स्ट्रा मैरिटल जो अफेयर होता था आ, वो पहले क्या था, you know क्या कहते हैं उसको, अपराध माना जाता था, तो उस पर धारा चार सौ सत्तानवे लगाई जा सकती थी, ठीक है। लेकिन अब इसको क्या कर दिया गया है, सुप्रीम कोर्ट ने इसको ख़त्म कर दिया है, ठीक है। अब इस चीज़ को क्या कर दिया गया है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अब इसको अपराध नहीं माना जाता है। ओके, तो ये इसी में है जारकर्म अडल्टरी। धारा चार सौ अट्ठानवे विवाहित स्त्री को आपराधिक आशय से फुसला कर ले जाना या ले जाना या निरुद्ध रखना, ठीक है, मतलब कोई जिसकी शादी हो चुकी है आप उसको फुसला कर ले जा रहे हैं, उसको बंद करके रख रहे हैं, तो धारा चार सौ अट्ठानवे लग सकती है, ठीक है। दो बीस ए में क्या अध्याय बीस है, पति या पति के नातेदारों द्वारा क्रूरता, किसी स्त्री का पति या उसके जो भी रिश्तेदार हैं उसके आ, के साथ क्रूरता करते हैं तो चार सौ अट्ठानवे ए उन पर लग सकती है, ठीक। आगे आता है अध्याय इक्कीस मानहानि के विषय में डिफेमेशन, धारा चार सौ निन्यानवे, ठीक है, कि क्या कोई किसी को डिफेम करने की कोशिश कर रहा है, उसकी जो भी रेपुटेशन है उसको हार्म कर रहा है, तो उस पर वो मानहानि का केस कर सकता है धारा चार सौ निन्यानवे के अंदर। पाँच सौ में जो है मानहानि के लिए दंड का प्रावधान जो है किया गया है।
ठीक है, इसमें क्या किया गया है, ठीक, तो इसमें मानहानि के लिए दंड है, पनिशमेंट है। ये अध्याय इक्कीस था। अध्याय बाईस कहता है आपराधिक अभित्रास, अपमान और क्षोभ, criminal intimidation, insult and annoyance. धारा पाँच सौ तीन और पाँच सौ छह आपराधिक अभित्रास, क्रिमिनल इंटिमिडेशन, यानी कि आपराधिक धमकी, कि आप किसी को धमकी दे रहे हैं तो पाँच सौ तीन लगेगी, और पाँच सौ छह में उस आपराधिक धमकी के लिए क्या है, पनिशमेंट है। ओके, पाँच सौ नौ है शब्द, अंग, विक्षेप या कार्य जो किसी स्त्री की लज्जा का अनादर करने के लिए आश्रित हैं, कुछ ऐसा करना जो कि स्त्री की लज्जा को हार्म करे, देन धारा पाँच सौ नौ उस पर लग सकती है। पाँच सौ दस है मत व्यक्ति द्वारा लोक स्थान में अवचार, यानी कि जो नशे में आपको पता है शराबी अगर पब्लिक प्लेस पे कुछ कर रहा है शराब पी के, तो पाँच सौ दस उस पर लग सकती है। ओके, लास्ट अध्याय है अध्याय तेईस, अपराधों को करने के प्रयत्न के विषय में, अटैम्प्ट टू कमिट ऑफेंसेस, आजीवन कारावास या अन्य कारावास से दंडनीय अपराधों को करने की प्रयत्न के लिए। अगर आप चोरी करने का प्रयास कर रहे हैं, किसी को हानि पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं या कोई और अन्य प्रयास कर रहे हैं, तो आप पर धारा पाँच सौ ग्यारह जो है लग सकती है। ठीक है, ओके, हाँ, इसमें हमने अध्याय उन्नीस नहीं पढ़ा है, अठारह के बाद सीधा बीस पढ़ा था, तो उसमें कुछ जो है ये सेवा संविदाओं से रिलेटेड है। ठीक है, आपराधिक भंग तो उसमें इंपॉर्टेंट नहीं है, तीन ही धाराएं आती है उसमें, एक धारा चार सौ नब्बे होती है, इक्यानवे होती है और बानवे होती है। ठीक है, जिसमें चार सौ नब्बे कहती है समुद्री यात्रा या यात्रा के दौरान सेवा भंग, चार सौ इक्यानवे ऐसा है व्यक्ति की परिचर्या के लिए है, और बानवे जो है दूर वाले स्थान पर सेवा करने का संविदा भंग, जहाँ सेवक को मालिक के खर्चे पर ले जाया जाता है। तो कुछ ऐसा है, तो ये यूज़ में नहीं आती हैं, तो इसीलिए इन्हें करवाई गई है। ओके, तो ये थी मोस्ट इम्पोर्टेंट धाराएं, इनको अच्छे से याद कीजिएगा, बार बार याद कीजिएगा। ठीक है, ओके, अब वो क्वेश्चन मैं बता देती हूँ जो Haryana Police में पूछे गए थे। एक क्वेश्चन था कि आईपीसी का अनुच्छेद तीन सौ साठ, कि तीन सौ साठ जो है ये किससे संबंधित है। ऑप्शन थे उसमें चार, अपहरण, चोरी और हत्या। ठीक है, अब अपहरण की अगर हम बात करें तो ये तो तीन सौ बासठ में है, चोरी नहीं हो सकता, हत्या का तीन सौ में था। ठीक है, तो यहाँ पर उक्त में से कोई नहीं होना चाहिए था, क्योंकि तीन सौ साठ में व्यपहरण की बात हो रही है, और जब हम देख रहे हैं व्यपहरण और अपहरण दोनों में ही अलग दिए हुए हैं, तो वहां पर अपहरण जो आंसर हो ही नहीं सकता था, तो उक्त में से कोई नहीं वहां पर आंसर होना चाहिए था, क्योंकि तीन सौ साठ में व्यपहरण की बात जो है कही गई है। ठीक है, इसके अलावा जो क्वेश्चन पूछा गया था वो था कि आईपीसी में किसके तहत जालसाजी को परिभाषित जो है किया गया है। अब जालसाजी हमने कौन से में पढ़ी थी, फोर चार सौ, यहाँ पर अगर आप देखेंगे ना जालसाजी जो थी आई थिंक चार सौ तिरसठ में थी शायद, देखते हैं, देखिए ये रही, ये रही यहाँ पर जालसाजी, ओके आ, ये रही, हाँ चार सौ तिरसठ में है जालसाजी। तो ये पूछा गया था कि आई आईपीसी में आप किसके तहत मानेंगे, तो उसमें ऑप्शन चार सौ तिरसठ था, एक चार सौ पैंसठ था। चार सौ पैंसठ में क्या है, इसकी पनिशमेंट है। ओके, तो अगर आप पढ़ेंगे तो कुछ तो आपको याद रहेगा, एक दो क्वेश्चन को आप एलिमिनेट कर पाएंगे। अब चार सौ सड़सठ है, चार सौ सड़सठ भी मैंने आपको बताया ऑप्शन में था ये भी, इसमें क्या मूल्यवान प्रतिभूति बिल इत्यादि की कूट रचना है। ओके, एक चार सौ अड़सठ था जिसमें दल के छल के प्रयोजन से कूट रचना थी। ओके, तो ये भी इंपॉर्टेंट, मतलब जो जो इंपॉर्टेंट थी वो सारी ही ऑप्शन में दी गई थी, ये कह रही हूँ मैं आपको। तो हमने सिर्फ इंपॉर्टेंट की है जो हमेशा यूज़ की जाती है वो धाराएं। तो जालसाजी का था इंपॉर्टेंट। एक दहेज हत्या मैंने आपको बताया था पहले ही कि दहेज हत्या पूछा जाएगा। दहेज हत्या किस में है, तीन सौ चार बी में है आई थिंक। दहेज हत्या, वेट देखते हैं, दहेज हत्या ही, आ, ये रही दहेज मृत्यु, यस ये तीन सौ चार बी में है। ठीक है, तो इसमें भी ऑप्शन जैसे दिए गए थे, तीन सौ चार ए भी दिया गया था, मीन्स उपेक्षा द्वारा मृत्यु कारित करना, गलती से अगर कोई डेथ हो जाती है तो। इसके अलावा इसमें एक ऑप्शन चार सौ अट्ठानवे ए भी डाला गया था, क्या मैंने ऑप्शन करवाया, एक मिनट देख लेते हैं, चार सौ अट्ठानवे ए भी था, वेट ये रहा, यस चार सौ अट्ठानवे ये बताया मैंने, किसी स्त्री के पति या पति के नाते द्वारा, नातेदार द्वारा, उसके रिश्तेदार द्वारा उसके प्रति क्रूरता रखना, तो ये भी पूछी गई थी, मतलब ऑप्शन में दी गई थी। तो अगर आपने पढ़ी है तो आप एलिमिनेट तो कम से कम ऑप्शन को कर पाएंगे। ओके, तो ये चीज़ें बस इसमें याद रखिए। ठीक है, तो दहेज हत्या, जालसाजी और इसके अलावा एक और कौन सा था, आ, अनुच्छेद तीन सौ साठ है, तो वही पूछे गए थे जो हमने किया है ना, इन्हीं में से जो है आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। ठीक है, और पीडीएफ के लिए मैं जैसा कि मैंने आपको बताया आप एचएससी क्रैश कोर्स ले सकते हैं, लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Okay, thank you so much. अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।